Hey guys, what's up? कैसे हैं आप सभी लोग? बहुत बहुत स्वागत है आप सबका आज के session में। हम कर रहे हैं fast track taxation for CA intermediate May 23 और आज इस सीरीज का 25th lecture है। Wow, 25 days of non stop studying precisely at 9 PM every night. It's just amazing. DT का सिलेबस हमारा खत्म होने की कगार पर आ चुका है। हम आज Deductions खत्म कर लेंगे, उसके बाद हमारे पास मुश्किल से आ, हम लोग कल कौन सा टॉपिक करेंगे, incomes which do not form part of total income of the assessee, और उसके बाद परसों हम लोग रेजिडेंशियल स्टेटस कर लेंगे, और उसके बाद हम computation of total income and tax payable start कर देंगे। फिर या फिर कंप्यूटेशन से पहले हम थोड़ा बहुत रिटर्न फाइलिंग के बारे में भी बात कर लेंगे, फिर कंप्यूटेशन कर लेंगे या उसके बाद रिटर्न फाइलिंग करेंगे डिपेंडिंग अबाउट जो भी शेड्यूल में दिया हुआ है, और उसके बाद हम TDS TCS advance tax करेंगे, राइट। तो चलेगा, अच्छा खासा चल जाएगा ये अभी भी। एंड सिक्सटीन फरवरी तक, सिक्सटीन या सेवनटीन फरवरी तक I hope uh, अगर इसी पेस पे चलता रहा तो डीटी आपका खत्म हो जाएगा, depending on the depending on whatever is given in your schedule. और उसके बाद फिर हम लोग आईडीटी स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। I sincerely hope कि जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पर रेगुलरली देखते हैं, मैं आप सब लोगों के नाम जानता भी हूँ क्योंकि आप लोगों के रेगुलर कमेंट्स आते हैं, राइट। uh, तो और uh, मैं रेगुलरली आप लोगों को देखता रहता हूँ। Like one person is Rakhi, Rakhi is very regular. One person is Sahil, Sahil Maidasani, very regular, and a lot of uh, other people as well. मैं सबके नाम यहाँ पर नहीं ले रहा हूँ, so please don't get offended अगर किसी का नाम यहाँ पर नहीं लिया है तो। But uh, very good, uh, hats off to you. इस लेवल का डेडिकेशन मेंटेन कर पाना एक ऑनलाइन क्लास में कि रोज़ रात को नौ बजे यहाँ पर हम आएँगे और पढ़ेंगे और जो भी क्वेश्चंस हैं उनको सॉल्व करेंगे, होमवर्क करेंगे। This is just next level, this is just amazing. In fact you are the reason that making me going on, right? तो very good and just keep it up. आपके जितने भी दोस्त हैं uh, जिन्होंने शुरुआत में देखना शुरू किया था लेकिन अब शायद उतना रेगुलरली वो लोग नहीं देख पा रहे हैं, उन लोगों के साथ भी आप शेयर करो, उनको भी थोड़ा सा आप पुश करो कि वो लोग भी क्वेश्चंस को सॉल्व करें, सारी चीज़ें करें, तभी मई 23 बहुत आराम से आप लोगों का क्रैक हो पाएगा, राइट। एनीवे, जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पर नए हैं आप लोगों को बता देता हूँ <coughs> तो रोज रात को नौ बजे यहाँ पर क्लास चलती है इसी यूट्यूब चैनल पर। Fast track Taxation हम लोग कर रहे हैं, डीटी आईडीटी दोनों कवर होगा। अगर आप जीएसटी डिटेल में पढ़ना चाहते हो तो आप अनअकैडमी प्लस का वार्म अप बैच ज्वाइन कर सकते हो। इस पे मैं 2:45 पीएम पर लाइव आता हूँ मंडे टू सैटरडे दोपहर को, राइट। नवंबर 23 के लिए एकाग्रता बैच हम लोगों का स्टार्ट होने वाला है और ये एकाग्रता बैच स्टार्ट होगा थर्टीन ऑफ फरवरी से। ये भी अनअकैडमी प्लस पर होगा और इसके लिए भी आपको अनअकैडमी प्लस का Subscription लेना होगा, लेकिन Subscription कैसे लेना होगा वो मैं आपको इस session के एंड में बताऊंगा। मई 23 के स्टूडेंट्स के लिए एक Strategy Session मैंने लिया था जिसमें मैंने आपको बताया था कि कैसे पढ़ना चाहिए, कैसे रिवाइज करना चाहिए वगैरह वगैरह, और आपको सिंगल ग्रुप के लिए जाना चाहिए या बोथ ग्रुप्स के लिए जाना चाहिए। तो आप उस session को ज़रूर देखना, उस session का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। That will actually help you understand कि आपको रिविजन किस तरह से करना चाहिए। ये जितने भी सेशंस शुरुआत से लेकर अभी तक हमारे हुए हैं उन सबकी एक प्रॉपर Playlist मैंने बनाई हुई है, उस Playlist का लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। So if you want to share it with some of your friends, it will become easy for you and it will also become easy for you to you know come back to these sections, come back to these sessions के बस Playlist वाले सेक्शन में गए एंड आपको proper fast track taxation May 23 CA intermediate की Playlist मिल गई, आपने वहां पर गए और, uh, और आपको सीक्वेंशियली सारे के सारे लेक्चर्स मिल गए। जो भी मैं यहाँ पर नोट्स यूज करता हूँ वो सारे नोट्स की पीडीएफ भी आप लोगों को प्रोवाइड की हुई है और उसका भी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए सर, लेट्स गेट स्टार्टेड। कल हम लोगों ने जो लास्ट सेक्शन किया था वो था 80G। हम लोगों ने इस पूरे चैप्टर को चार पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है, ठीक है। कौन कौन से चार parts? Deductions in respect of certain payments, वही चल रहा है अभी तक। Deductions in respect of certain incomes, deductions, other deductions और other deductions in respect of other incomes, और चौथी कैटेगरी है अदर deductions, लाइक राइट। हम लोग deductions in respect of certain payments कर रहे हैं जिसके अंदर 16 मोड्स मेंशन्ड है। उसमें से पहला था 80C, 80C के अंदर 23 मोड्स मेंशन्ड है एंड सो ऑन। फिर 80C किया, फिर 80CCC किया, फिर 80CCD किया, फिर 80CCE किया, फिर 80D किया, फिर 80DD किया, फिर 80DDB किया, उसके बाद 80E किया, EE किया, EA किया, EAB किया, बहुत सारी किए हम लोगों ने। EEA और EEB किया, EA और EB कुछ नहीं है, EEA और EEB किया। और उसके बाद हम लोगों ने कल 80G पर अपना डिस्कशन एंड किया था, राइट। तो जल्दी से उस वाली स्लाइड पर हम लोग आ जाते हैं। 80G वाज डोनेशंस। चलो जब तक स्लाइड खुल रही है तब तक मैं रिवाइज ही करा देता हूँ। 80G डोनेशंस में क्या था? डोनेशंस में चार तरह के होते थे, 100% नो क्वालिफाइंग कंडीशन, 50% नो क्वालिफाइंग लिमिट, फिर 100% येस क्वालिफाइंग लिमिट और 50% येस क्वालिफाइंग लिमिट, ठीक है। और क्वालिफाइंग लिमिट में आप कैसे देखते थे? आप पहले क्वालिफाइंग लिमिट और donation which ever is less करते थे, फिर देखते थे कि उसका जो भी लेस है उसका 100% अलाउड है या 50% अलाउड है, एंड इस तरह से आपका हो जाता था, ठीक है। आज हमें करना है deduction in respect of rent paid 80GG। 80GG से आज हम लोगों को स्टार्ट करना है, ठीक है। 80GG से हम लोगों को स्टार्ट करना है, राइट। अच्छा अब देखो 80GG क्या कहता है कि अगर आपने रेंट पे किया है तो आपको उसका रिडक्शन मिल जाएगा, राइट। लेकिन कुछ इसी टाइप की चीज क्या हम लोगों ने सैलरीज में देखी थी? यस, हम लोगों ने सैलरीज में देखी थी। सैलरीज में तो हम लोगों को हाउस रेंट अलाउंस भी मिलता था, और हाउस रेंट अलाउंस में क्या least of the following exempt में एक ये भी था, actual rent paid minus ten percent of the salary, कुछ इस टाइप की भी चीजें थी। तो क्या हम लोगों को दो दो बार डिडक्शन मिल जाएगा हाउस रेंट पेड का? तो द आंसर इज नो। जिसको हाउस रेंट अलाउंस मिल रहा है आप तो उसमें जा रहे हो, लेकिन जैसे मेरे जैसे लोग हैं, मैं तो खुद ही बिजनेस में हूं, मैं तो खुद ही अपने प्रोफेशन में हूं, मुझे कौन हाउस रेंट अलाउंस देगा? मुझे कोई हाउस रेंट अलाउंस नहीं देगा। तो फिर मैं अगर रेंट पेड का रिडक्शन क्लेम करना चाहूं तो मुझे कैसे मिल पाएगा? तो मुझे 80GG में मिल जाएगा, ठीक है। लेट्स सी। तो एलिजिबल असेसी कौन है? Assessee who is not in receipt of HRA qualifying for exemption under section 1013A from employer and who pays rent for accommodation occupied by him for residential purposes. तो अगर मैं प्रोफेशन में हूं और मैं अपने रहने के लिए घर का इस्तेमाल कर रहा हूं और उस घर के लिए मैं किराया दे रहा हूं, तो फिर मुझे 80GG में डिडक्शन मिल जाएगा। GG से आप ऐसे याद कर सकते हो, घर घर, ठीक है। तो ऐसे अब कुछ कुछ भी नॉनसेंस निमोनिक, राइट। कंडीशंस क्या है?
Following conditions have to be satisfied for claiming deduction under section 80GG. क्या है? सबसे पहला, assessee should not be receiving any house rent allowance. हमें कोई house rent allowance नहीं मिलना चाहिए। Expenditure incurred by him on rent on any furnished or unfurnished accommodation should exceed 10% of his total income arrived at after all the deductions of chapter 6A except, uh, section 80GG. मतलब आपकी जो भी टोटल इनकम है, टोटल इनकम कैसे आएगी? Gross total income minus chapter 6A के डिडक्शंस, लेकिन 80GG का रिडक्शन तो माइनस नहीं कर सकते, तो आपकी वहां पर जो टोटल इनकम आएगी उसके 10% से ज्यादा आपका रेंट पेड हुआ होना चाहिए। ठीक है, 10% तक ही अगर रेंट पेड है, मतलब आपकी टोटल इनकम का अगर आपने सिर्फ 10% ही रेंट पे किया है तो उसका कोई रिडक्शन नहीं मिलेगा, उससे ज्यादा अगर आपने पे किया है तभी आपको उसका रिडक्शन मिलेगा। Right? Accommodation should be occupied by the assessee for the purpose of his own residence. Assessee should fulfill such other conditions or limitations as may be prescribed, having regard to the area or place in which such accommodation is situated and other relevant considerations. ठीक है? The assessee or his spouse or his minor child or an HUF of which he is a member should not own any accommodation at the place where he ordinarily resides or perform duties of his offline or employment or carries on his business or profession. अब ये वाली चीज है, ये देखो ऐसा नहीं होना चाहिए कि सिर्फ 80GG का डिडक्शन क्लेम करने के लिए, मतलब मेरी पुश्तैनी हवेली पड़ी हुई है और मैं किराए के मकान पर रह रहा हूँ, ठीक है, अब मैं क-, किराए के मकान पर रह थोड़ी रहूंगा, मैं तो सिर्फ उसको फर्जीवाड़ा करके दिखा रहा हूँ, राइट। तो उसमें सरकार कहती है कि उसका आपको कोई रिडक्शन नहीं मिलेगा। अगर आपके नाम पर कोई घर है, आपकी वाइफ के नाम पर कोई घर है, आपके छोटे बच्चों के नाम पर कोई घर है, आपकी HUF के नाम पर कोई घर है, ठीक है, जिस HUF के आप एक मेंबर हो, आपकी खुद की HUF नहीं, अगर आप जिस HUF के आप मेंबर हो, जैसे मैं कौन सी HUF का मेंबर हूंगा, मैं अपने पापा की HUF का मेंबर होऊंगा, तो अगर पापा का कोई घर है तो फिर उसका मेरे को ये रिडक्शन नहीं मिलेगा, ठीक है। इंडिया में रहते हैं हम, इंडिया में, इंडिया में जॉइंट फैमिली वाला कल्चर है, ठीक है, ऐसा नहीं है ये अंग्रेजों की तरह से अलग अलग रहना है। Oh, I didn't want to be a burden on my parents, man, so I just switched apartments, man. I just can't live in the same apartment as my parents, man. Anyway, तो ये वाली चीज है। सो, uh, किसी और का घर नहीं होना चाहिए। If the assessee owns any accommodation at any place other than that referred to above, such accommodation should not be in occupation of the assessee and its annual value is not required to be determined under section two, uh, 23(2A or section 23(4A. Right? तो अगर मेरे पास मेरी प्लेस ऑफ बिजनेस के अलावा, जैसे मैं यहाँ पर प्रयागराज में बिजनेस कर रहा हूँ और नोएडा में एक मकान है, तो अब नोएडा वाले मकान को मैं ऑक्यूपाई नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, नोएडा वाले मकान को मैं ऑक्यूपाई नहीं कर रहा हूँ। फिर Assessee should file a declaration in the prescribed form confirming the details of rent paid and fulfillment of other conditions with return of income. तो जो भी मैं रिटर्न ऑफ इनकम फाइल करूंगा उसमें रेंट पेड की सारी डिटेल्स मुझे देनी होंगी। क्वांटम ऑफ डिडक्शन, अब कितना मेरे को डिडक्शन मिल पाएगा, तो अगेन अब रेंट पेड है तो जैसे सैलरी में वो least of the following, least of the following, least of the following होता था, उसी तरह से यहां पर भी अब least of the following exempt आ जाएगा। क्या Actual rent paid minus ten percent of the total income of the assessee before allowing the reduction, ठीक है। तो ये तो हम लोगों ने बात की थी अभी अभी कि एटी जी जी में आपको रिडक्शन तभी मिलेगा अगर आपकी टो, जो टोटल इनकम है आपने रेंट उसके दस परसेंट से ज्यादा पे किया है, ठीक है। तो rent paid minus ten percent of the total income, मतलब अगर आपने टोटल इनकम का दस परसेंट ही रेंट पे किया तो आपको रिडक्शन नहीं मिलेगा। फिर 25% of such total income arrived at after making all deductions under chapter 6A but before making deduction under this section, तो या तो rent paid minus 10% of the total income या 25% of the total income या फिर amount calculated at 5000 rupees per month. 5000 rupees per month मतलब क्या आ जाता है? 5000 rupees per month मतलब आ जाता है 60,000 rupees per year. तो क्या मैं ऐसा कह सकता हूँ कि मैक्सिमम लिमिट यहाँ पर 60,000 rupees per year की आ गई, ठीक है। तो, अ, 60,000 रुपीज पर ईयर से ज्यादा का आपको वो नहीं मिल सकता है, ठीक है, क्योंकि इसमें लीस्ट ऑफ द फॉलोइंग होगा ना। अब लीस्ट ऑफ द फॉलोइंग में तो 60,000 is the upper limit, 60,000 से ज्यादा का रिडक्शन आपको नहीं मिल पाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन पे आ जाते हैं। अरे वाह, बड़ी जल्दी ये वाला सेक्शन खत्म हो गया। Mister Ganesh, a businessman whose total income before allowing deduction under section 80 GG for assessment year 23-24 is 4,60,000, paid house rent at 12,000 rupees per month in respect of residential accommodation occupied by him at Mumbai. Compute the deduction allowable to him under section 80 GG for assessment year 23-24. तो ये तो बहुत ही सिंपल हो गया। सबसे पहला क्या था? Rent paid minus 10% of the total income. तो 10% of the total income is what? 46,000. और रेंट इसने कितना पे किया? 12,000 पर मंथ। तो कैलकुलेटर देवता प्रकट हो महाराज, हमें आपकी सहायता की आवश्यकता है। एक चवालीस, ठीक है, तो एक चवालीस माइनस छियालीस हजार, एक चवालीस माइनस छियालीस हजार, तो एक तो लिमिट आ गई अट्ठानवे हजार, ठीक है, एक आ गया आपका अट्ठानवे हजार, और दूसरा क्या है 25% ऑफ द टोटल इनकम, तो इसका चार लाख साठ हजार का 25%, तो चार लाख साठ हजार का डिवाइडेड बाई फोर, आ जाओ भाई डिवाइडेड बाई फोर, या एक लाख पंद्रह हजार, एक लाख पंद्रह हजार, और ये क्या है साठ हजार, तो मैक्सिमम आपको कितना रिडक्शन मिलेगा? साठ हजार का रिडक्शन आपको मिल जाएगा, लीस्ट ऑफ द फॉलोइंग। <coughs> ठीक, बस इतना छोटू सा प्यारा सा सेक्शन था। अब आइए जी जी ए पर आते हैं, ठीक है। अब देखो, deduction in respect of donations for scientific research and rural development. अरे सर, साइंटिफिक रिसर्च वाला डिडक्शन तो हम लोगों ने पहले कहीं पढ़ा था, याद नहीं आ रहा है। सेक्शन 35 था वो। हाँ सर, सेक्शन 35 भी तो था। तो सेक्शन 35 और यहाँ पर दोनों पे साइंटिफिक रिसर्च के लिए हम लोग डिडक्शन ले सकते हैं क्या? The answer is no बेटे, नो, ऐसे थोड़ी होता है। तो फिर सर ये अगर दोनों में नहीं ले सकते तो फिर ये वाला सेक्शन क्यों आया? याद करो बेटे, सेक्शन 35 उन लोगों को मिलता है जो पीजीबीपी करते हैं, ठीक है। मैं अगर प्रोफेशन में हूं और मैं डोनेशन करता हूं, मैं कंट्रीब्यूशन करता हूं किसी नेशनल लेबोरेटरी को साइंटिफिक रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए, तो मुझे थ-, सेक्शन 35 के अंदर डिडक्शन मिलेगा। लेकिन चारू मैम का क्या?
चारू मैम तो बिजनेस नहीं करती, वो तो जॉब करती हैं, तो क्या जॉब वालों का अधिकार नहीं है कि वो देश की तरक्की के लिए कुछ कंट्रीब्यूशन दें और उनको भी सरकार की तरफ से डिडक्शन मिले? ये तो बहुत नाइंसाफी हो जाएगी। तो सरकार कहती है ना ना बेटे, ना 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 ना, अगर आप पर सेक्शन 35 नहीं लग रहा है तो भी हम आपको रिडक्शन दे देंगे अंडर सेक्शन 80 GGA। आइए देखिए, तो एलिजिबल कौन है? Any, uh, any assessee not having income chargeable under the head profits and gains of business और profession who makes donation for scientific research और रूरल डेवलपमेंट। मतलब दिख गया ना आपको कि यहाँ पर अगर कोई बिजनेस, uh, प्रोफेशन में बंदा है, वो साइंटिफिक रिसर्च के लिए अपना इन्वेस्टमेंट कर रहा है, तो उसको रिडक्शन कहाँ मिलेगा? सेक्शन 35 में मिलेगा, यहाँ थोड़ी मिलेगा। आओ देखो, donations qualifying for reduction. Any sum paid by the assessee in the previous year to a research association which has as its object the undertaking of a scientific research or to a university, college or other institution to be used for scientific research, such association, university, college or institution must be approved under section 35(1)(2). मतलब उन्हीं institutions को जो section 35(1 में mentioned है, ठीक है, I I Ts, N I Ts वगैरह वगैरह, वही national laboratories and so on. Any sum paid to a research association with which has as its object the undertaking of research in social science or statistic, uh, statistical research, university, college or other institution to be used for research in social science or statistical research, exactly वही चीज है यहाँ पर भी. Such association, university, college or institution must be approved under section 35(1)(3). बिल्कुल सही बात है. Any sum paid by the assessee in the previous year to an association or an institution which has as its object the undertaking of any program of rural development to be used for carrying out any program of rural development approved by the prescribed authority for the purposes of section 35 CCA or to an institution which has as its object the training of persons for implementing programs of rural development. बड़ा मजा आता है. Instruments that record, analyze, summarize, organize, debate and explain information that are illustrative, nor illustrative, not illustrative, hardbound, paperback, jacketed, not jacketed, with forward introduction, table of contents, index that are intended for the enlightenment, understanding, enrichment, enhancement and understanding of human brains through sensory route of vision, sometimes touched. बिल्कुल उसी तरह से यहाँ पर ये लॉ मेकर्स लिखते रहते हैं, लिखते रहते हैं, बस लिखते ही रहते हैं, तगड़ा वाला लिखते हैं. It has been clarified that the, that the deduction to which an assessee, that is a donor, is entitled on account of payment of any sum to a research association or university or college or other institution for scientific research. Association कहना क्या चाहते हो, shall not be denied merely on the ground that subsequent to payment. ये वही वाली कंडीशन आ गई कि मैंने किसी इंस्टीट्यूशन को पैसा दे दिया और बाद में उस इंस्टीट्यूशन का साइंटिफिक रिसर्च वाला सर्टिफिकेट विथड्रॉ कर लिया गया, तो क्या मेरे डोनेशन को, अ, डिसअलाउ कर दिया जाएगा? तो ऐसा नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद any sum paid to public sector company or local authority or to an association or institution approved by the national committee for carrying out any eligible project or scheme, it has been clarified the deduction to which an assessee is, uh, ये डिनाई नहीं किया जाएगा, सेम चीज है। Any sum paid to rural development fund set up and notified by section 35 CCA, ये भी सही हो गया, सब सेम चीजें। रेस्ट्रिक्शंस क्या क्या है? No deduction under this section would be allowed in case of an assessee whose gross total income includes income which is chargeable under the head PGBP. ठीक है, तो PGBP में अगर आपकी इनकम आ रही है, कोई भी आपकी थोड़ी सी भी इनकम अगर PGBP में आ रही है, तो इसका रिडक्शन आप 35 में क्लेम करो, 80 GGA में मत क्लेम करो।
Where a reduction, ये 80GGA को ना आप ऐसे याद रख सकते हो, जी ए गांव, गांव किससे स्टार्ट हो रहा है, जी से स्टार्ट हो रहा है, मतलब जी ए से स्टार्ट हो रहा है, बस ऐसी है, ठीक। Where a reduction under this section is claimed and allowed for any assessment year, deduction shall not be allowed in respect of such payment under any provision of the Act for the same or any other assessment year. मतलब ये 35 में आपको रिडक्शन नहीं मिलेगा। No deduction shall be allowed in respect of donation of any sum exceeding 2000 rupees unless such sum is paid in any mode other than cash. तो यही वाली चीज हमने 80G में भी देखी थी। 80G में भी क्या था कि जो भी आप डोनेशंस करते हो 2000 रुपए तक आप कैश में डोनेट कर सकते हो। 2000 रुपए से ऊपर का अगर आपको डोनेशन करना है तो कैश में नहीं होना चाहिए। एग्जैक्टली वही चीज यहां पर भी लिखी है कि साइंटिफिक रिसर्च या रूरल डेवलपमेंट के लिए अगर आप डोनेशन कर रहे हो तो वो पैसा आपका पच्चीस, अ, दो हजार कैश में हो सकता है, 2000 से ऊपर कैश में नहीं होना चाहिए। Claim of the assessee for deduction in respect of any sum referred under to donations qualifying for deduction in return of income for any assessment year filed by him will be allowed on the basis of information relating to such uh, such sum furnished by the payee to the prescribed income tax authority or person authorized by such authority, subject to verification as per the risk management strategy formulated by CBDT from time to time. कोई खास इसका मतलब है नहीं आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू। नेक्स्ट आ जाओ, सेक्शन है आपका 80GGB, ठीक है, 80GGB। अब 80GGB होता है कंट्रीब्यूशन टू पॉलिटिकल पार्टीज, ठीक है। जब कंपनीज देती हैं पॉलिटिकल पार्टीज को डोनेशन, जब कंपनीज पॉलिटिकल पार्टीज को डोनेशन देती हैं या कंट्रीब्यूशन देती हैं तो कंपनीज को उसका रिडक्शन मिलता है अंडर सेक्शन 80GGB, राइट। देखिए डिडक्शन एंड कंडीशंस क्या है। This section provides for reduction of any sum contributed in the previous year by an Indian company to any political party और एन इलेक्टोरल ट्रस्ट। तो ये कंपनीज पर ही है, अगर मैं दूंगा तो क्या मुझे 80GGB का रिडक्शन मिलेगा? नहीं, मुझे 80GGB का रिडक्शन नहीं मिलेगा। However, no deduction shall be allowed in respect of any sum contributed by way of cash. Cash में अगर आपने किया तो एक पैसे का भी डिडक्शन आपको नहीं मिलेगा। यहां पर वो 2000 वाली लिमिट नहीं है, ठीक है। अगर कोई कंपनी किसी पॉलिटिकल पार्टी को या इलेक्टोरल ट्रस्ट को कंट्रीब्यूट करना चाहती है तो वो अदर दैन कैश मोड में करेगी डिडक्शन के लिए, क्लेम करने के लिए। मीनिंग ऑफ कंट्रीब्यूट क्या मतलब है? For the purpose of this section, the word contribute has the same meaning assigned to it under section. ये अरे हद हो गई यार। हाँ, क्या मतलब है? A donation or subscription or payment given by a company to a person for carrying on any activity which is likely to affect public support for a political party shall also be deemed to be a contribution for a political purpose. बड़ी अच्छी बात है। Expenditure incurred directly or indirectly by a company on advertisement in any publication, being a publication in the nature of a souvenir, brochure, tract, pamphlet or the like, by or on behalf of a political party or for its advantage shall also be deemed to be a contribution to such political party or a contribution for a political purpose to the person publishing it. ठीक है, अब ये वाला पार्ट सुन लो। देखो पहले वाले में तो कोई पंगा ही नहीं है, पहले वाले पॉइंट में तो कोई पंगा नहीं है। आपने पॉलिटिकल पार्टी को डोनेशन दिया, उसको कंट्रीब्यूशन मान लिया जाएगा। कंट्रीब्यूशन और किस तरह से किया जा सकता है? कंट्रीब्यूशन इस तरह से किया जा सकता है।
कि कंपनी ने एडवर्टीजमेंट किया किसी भी पब्लिकेशन में, ठीक है, वो publication souvenir, brochure, tract, pamphlet किसी का भी हो सकता है, बाय और on behalf of a political party, मतलब किसी पॉलिटिकल पार्टी के पब्लिकेशन में कंपनी ने अपना एडवर्टीजमेंट दिया, ठीक है, किसी पॉलिटिकल पार्टी के पब्लिकेशन में कंपनी ने अपना एडवर्टीजमेंट दिया, for its advantage shall also be deemed to be a contribution to such political party और contribution for a political purpose to the person publishing it, ठीक है। चलो next, meaning of political party क्या हो जाएगा? It means a political party registered under section 29A of the Representation of the People Act, ठीक है, ठीक ठीक ठीक, बड़ा बढ़िया हो गया, अच्छा हो गया, ये सब खत्म हो गया। आओ इसको देखते हैं। During the previous year 22-23, ABC Limited, an Indian company, contributed a sum of 2 lakh rupees to an electoral trust and incurred expenditure of 25,000 rupees on advertisement in brochure of a political party. ठीक है, Is the company eligible for reduction in respect of such contribution or expenditure, assuming that the contribution was made by check? If so, what is the quantum of reduction? ठीक है, तो अभी आ जाओ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेट्स सी, यहां पर अभी क्या हुआ है, एक इंडियन कंपनी ने पूरा का पूरा चेक में पेमेंट किया है 2 लाख रुपए का इलेक्टोरल ट्रस्ट को, 25,000 रुपए का पॉलिटिकल पार्टी की ब्रोशर में एडवर्टीजमेंट दिया है, ठीक है, पॉलिटिकल पार्टी के ब्रोशर में अपना एडवर्टीजमेंट दिया है, तो दोनों ही कंट्रीब्यूशन का पार्ट हो जाते हैं, 2 लाख भी और 25,000 भी। अब आइए देखते हैं आंसर में क्या लिखा हुआ है। An Indian company is eligible for reduction under section 80 GGB in respect of any sum contributed by it in the previous year to any political party or an electoral trust. Further, the word contribute in section 80 GGB has meaning assigned to it in section twenty-three, 293A of the Companies Act 1956, and accordingly, it includes the amount of expenditure incurred on advertisement in a brochure of a political party. Political party का ब्रोशर, उसमें अगर आप एडवर्टाइज करते हो तो वहां पर आपको, अ, वो भी कंट्रीब्यूशन माना जाता है। Therefore ABC Limited is eligible for a deduction of 2,25,000 rupees under section 80 GGB in respect of sum of 2 lakh rupees contributed to an electoral trust and 25,000 rupees incurred by it on advertisement in a brochure of political party. It may be noted that there is a specific disallowance under section 37(2)(b) in respect of advertisement incurred on, uh, in, in, in respect of expenditure incurred on advertisement in a brochure of a political party. Therefore, expenditure of 25,000 rupees would be disallowed while computing business income or gross total income. However, the said exemption in, uh, the said expenditure incurred by an Indian company is allowable as deduction from gross total income under section 80 GGB. Sir ये तो एकदम ही कंफ्यूज हो गया सर, मतलब क्या है सर ये, मतलब मैं, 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 मैं नहीं, मैं नहीं सर, मैं नहीं, क्या है ये? ये ऐसा है कि 25,000 रुपए की जो डिसअलाउंस है वो बिजनेस इनकम को कैलकुलेट करते समय आएगी, जो हम लोग ऑलरेडी कर चुके हैं। पीजीबीपी वाले चैप्टर में एक क्वेश्चन में हमने किया था ना, जिसमें, अ, अ, प्रॉफिट एंड लॉस में एक डेबिट साइड में लिखा हुआ था कंट्रीब्यूशन टू पॉलिटिकल पार्टी या डोनेशन टू पॉलिटिकल पार्टी, उसको हमने डिसअलाउ कर दिया था। ठीक है, डिसअलाउ कर देंगे बिजनेस इनकम कैलकुलेट करते समय, वो बिजनेस इनकम से पीजीबीपी वाले हेड में उसका, अ, डिडक्शन आपको नहीं मिलेगा, लेकिन gross total income से आपको उसका डिडक्शन मिल जाएगा। ठीक है, तो यही वाली चीज यहाँ पर लिखी हुई है कि ये जो स्पेसिफिक डिसअलाउंस है सेक्शन 37 टू बी में in respect of expenditure incurred on advertisement in a brochure of political party, therefore पच्चीस हजार रुपए would be disallowed while computing business income या gross total income. तो gross total income से पहले इसका कोई रिडक्शन नहीं मिलेगा, gross total income के बाद इसका रिडक्शन आपको मिल जाएगा। आई एम श्योर सबको समझ में आ गया। बोलो निश्चय फॉरएवर, बोलो लाइक कर दो, ठीक है। आई होप आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा। Next question, examine the allowability of the following. Rajan has to pay to a hospital for treatment of 62,000 rupees and spent nothing for life insurance or for maintenance of dependent disabled. अच्छा, तो डिपेंडेंट डिसेबल्ड के लिए 80 DD में आपको खर्चा मिलता है फ्लैट 75,000, या अगर डिसेबिलिटी सिवियर है तो 1,25,000। यहाँ इसने खर्चा किया 62,000 का, तो आपको फ्लैट 75,000 रुपीज का रिडक्शन मिल जाएगा। अगर सिवियर डिसेबिलिटी होगी तो 1,25,000 रुपीज का डिडक्शन मिल जाएगा। Raja, a resident in India, has spent nothing for treatment in the previous year and deposited 25,000 rupees with LIC for maintenance of dependent disabled. तो अगेन यहाँ पर भी आपको क्या हो जाएगा, 75,000 मिल जाएगा डिपेंडेंट डिसेबल्ड के लिए। अगर सिवियर डिसेबिलिटी है तो 1,25,000 रुपए मिल जाएगा। Rajan has incurred 20,000 rupees for treatment and 25,000 rupees was deposited with LIC for maintenance of dependent disabled. तो यहाँ पर भी क्या हो जाएगा, यहाँ पर भी 75,000 का आपको रिडक्शन मिल जाएगा। अगर सिवियर डिसेबिलिटी है तो 1,25,000 रुपीज का रिडक्शन मिल जाएगा। Payment of 50,000 rupees by cheque to an electoral trust by an Indian company, तो इसका रिडक्शन आपको 80 GGB में मिल जाएगा क्योंकि चेक के थ्रू दिया हुआ है by any mode other than cash, ठीक है। Uh, तो ये amount paid by an Indian company to an electoral trust is eligible for reduction under section 80 GGB from gross total income since such payment is made otherwise than by way of cash, ठीक है। अच्छा, कंपनीज ने तो पॉलिटिकल पार्टीज में कंट्रीब्यूशन कर लिया, कंपनीज ने पॉलिटिकल पार्टीज में कंट्रीब्यूशन कर लिया और कंपनीज को उनका डिडक्शन मिल गया। What about me, I am not a company. क्या मैं पॉलिटिकल पार्टीज में कंट्रीब्यूशन करके कोई रिडक्शन क्लेम कर सकता हूं? The answer is yes under section 80 GGC, ठीक है। तो वही वाली चीज है कि आपने अगर पॉलिटिकल पार्टी या इलेक्टोरल ट्रस्ट को कोई सम कंट्रीब्यूट किया है प्रीवियस ईयर में तो आपको इसका रिडक्शन मिल जाएगा, लेकिन कैश में अगर आपने किया तो आपको कोई रिडक्शन नहीं मिलेगा। किस पर अप्लाई नहीं करेगा? This deduction will however not be available to a local authority and an artificial juridical person wholly और partly funded by the government. तो स्पेसिफिकली पॉलिटिकल पार्टी या इलेक्टोरल ट्रस्ट ही होना चाहिए। मीनिंग ऑफ पॉलिटिकल पार्टी वही वाला मतलब हो जाता है। एंड फाइनली जो पहले वाला कैटेगरी था या थी, पहले वाली जो कैटेगरी थी हमारी deductions in respect of certain payments, वो कैटेगरी हमारी खत्म हो गई है, ठीक है। वो कैटेगरी हमारी खत्म हो गई। हम लोग स्लाइड नंबर 252 पर है, एक सेकंड के लिए आप याद रखना, स्लाइड नंबर 252 है ये, ठीक है। वैसे आप क्या याद रखोगे, क्लास में मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो मुझे याद रखना होगा, ठीक है।
स्लाइड नंबर क्या थी, 252। ये देखिए जी, deductions in respect of certain payments. So we did 80C, CCC, CCD, CCE, D, DD. We did 80DDB, 80E, 80EE, EEA, EEB, G, GG, GGA, GGB और GGC. तो ये 16 के 16 बोर्ड्स हम लोगों ने पढ़ लिए हैं और अब हम लोग आते हैं आगे। तो 252 स्लाइड, 252 स्लाइड ये रही। अब हम लोग आते हैं नेक्स्ट पे, deductions in respect of certain incomes. तो आपको याद होगा परसों नरसों ही, कल परसों नरसों नरसों, ठीक है, जब पहली वाली क्लास हुई थी Deductions की, तो फिर उसमें मैंने आप लोगों को बताया था कि एक 80IA से 80RRB वाली सीरीज होती है, है ना, और उसमें से मेजर सेक्शंस आपके ca फाइनल में है, लेकिन इंटरमीडिएट लेवल पर बस तीन सेक्शंस हैं। वो तीन सेक्शंस कौन-कौन से हैं वही हम लोग यहाँ पर पढ़ेंगे, 80JJAA, 80QQB और 80RRB। ठीक है, आइए शुरू करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, ठीक है जी। आओ देखो, We'll be studying the following under this heading, deduction in respect of employment of new employees. तो न्यू एम्प्लॉइज के लिए अगर आपने कुछ वो किया है तो सरकार क्या चाहती है, सरकार चाहती है कि यार ऐसा एम्प्लॉयमेंट बढ़ाओ, ठीक है, अब एम्प्लॉयमेंट बढ़ाओ, ठीक है, आ, तो अब एम्प्लॉयमेंट बढ़ाने के लिए लोग एम्प्लॉयबल भी होने चाहिए, राइट। तो जो भी कंपनीज लोगों को जॉब्स देती हैं उनके लिए जो भी खर्चे आते हैं उस खर्चे का, अ, डिडक्शन देती है सरकार 80JJAA में, ठीक है। क्यूक्यूबी क्या होता है, क्यूक्यूबी होता है मैंने सपोज कोई किताब लिख दी, ठीक है, other than text book, text book नहीं, मैंने कोई भी ऐसी नॉवल फिक्शन वगैरह कुछ भी लिख दिया, तो, अ, वो लिखने पर जो भी मेरे को रॉयल्टी मिलती है उस रॉयल्टी का मुझे डिडक्शन मिलेगा अंडर सेक्शन 80 क्यूक्यूबी। और आरआरबी में किस चीज का डिडक्शन मिलता है, अगर मैंने अपने किसी आइडिया को पेटेंट करवाया और उस पेटेंट के लिए मेरे को रॉयल्टी मिल रही है तो फिर आरआरबी में उसका रिडक्शन मिल जाएगा, ठीक। चलो आ जाओ, सबसे पहला जो सेक्शन है वो हम लोग यहां पर पढ़ते हैं 80JJAA। ये थोड़ा सा लंबा सेक्शन है पर मजा आएगा। देखो, deduction in respect of employment of new employees. तो नए एम्प्लॉइज के लिए अगर मैंने नए एम्प्लॉइज रखे तो उनके लिए मुझे डिडक्शन मिलेगा। कैसे मिलेगा आओ देखते हैं। तो quantum and period of deduction क्या है, where the gross total income of an assessee to whom section 44AB applies. 44AB क्या था? 44AB था कि मुझे अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट्स को ऑडिट कराना कंपलसरी है, right? That was 44AB. Includes any profits and gains derived from business, a deduction of an amount equal to 30% of additional employee cost incurred in the course of such business in the previous year would be allowed for 3 assessment years, including the assessment year relevant to the previous year in which such employment is provided. आइए इसको आसान भाषा में समझते हैं, ठीक है। इसको बहुत ही आसान भाषा में अगर हम लोग समझें तो देखो, जब भी आप नए एम्प्लॉइज को रखते हो तो आपको एडिशनल एम्प्लॉय कॉस्ट इनकर करनी पड़ती है, ठीक है, तो ये एम्प्लॉय कॉस्ट जो भी होती है सैलरीज में तो आपको इसका डिडक्शन मिलेगा ही मिलेगा। ठीक है, सैलरीज में तो आपको इसका रिडक्शन मिलेगा ही मिलेगा। मैंने कोई नया एम्प्लॉय हायर किया, उसको मैंने सैलरी की, तो पीजीबीपी में मैं प्रॉफिट एंड लॉस में सैलरीज अकाउंट तो डेबिट करूंगा ही, मतलब पीजीबीपी को मैं डेबिट करूंगा ही सैलरीज से, राइट। लेकिन उसके अलावा 30% ऑफ द एडिशनल एम्प्लॉय, नए एम्प्लॉयज को, को जितना भी पैसा मैं दे रहा हूं उसका 30% का एडिशनल डिडक्शन मुझे एटी जे जे ए ए में मिल जाएगा, 3 सालों तक के लिए मिलेगा। मतलब अगर मैंने प्रीवियस ईयर 22-23 में, अ, नए एम्प्लॉइज रखे तो इनको जितना भी मैं पैसा दे रहा हूं उसके 30% का एडिशनल डिडक्शन मुझे 22-23 में भी मिलेगा, 23-24 में भी मिलेगा और 24-25 में भी मिलेगा। ठीक है, तो क्या लिखा है एक बार फिर से देख लेते हैं। Uh, a deduction of an amount equal to 30% of additional employee cost incurred in the course of such business in the previous year would be allowed for 3 assessment years, including the assessment year relevant to the previous year in which such employment is provided. ठीक है, तो 22 23, 23 24, 24 25। फिर आगे देखो कंडीशंस क्या होनी चाहिए। The deduction would be allowed only subject to fulfillment of the following conditions. पहला, the business should not be formed by splitting up or the reconstruction of an existing business. ठीक है, तो बिजनेस आपका एग्जिस्टिंग होना चाहिए, उसको स्प्लिट अप करके या रिस्ट्रक्चर करके आपको नया बिजनेस नहीं बनाना चाहिए। The business is not acquired by the assessee by way of transfer from any other person or as a result of any business reorganization. तो कोई अमालगमेशन या डीमर्जर का केस नहीं होना चाहिए। अगर वो केस हुआ तो आपको एडिशनल एम्प्लॉय कॉस्ट का बेनिफिट नहीं मिलेगा। The report of the accountant giving the prescribed particulars has to be furnished before 30th September of the assessment year, being the specified date referred to in section 44AB, that is the date 1 month prior to the due date for filing return of income under section 139(1). चलो मैं आपको बता देता हूँ। सेक्शन 139 रिटर्न ऑफ इनकम के बारे में बात करता है, जिसके बारे में हम लोगों ने कई बार बीच-बीच में बातें की हैं कि जिन लोगों का ऑडिट रिक्वायर्ड होता है उनकी last date of return filing क्या है, 31 अक्टूबर है, राइट। तो 31 अक्टूबर से एक महीने पहले यानी 30 सितंबर को ऑडिट रिपोर्ट फाइल हो जानी चाहिए। ठीक है, 31 अक्टूबर से एक महीने पहले यानी 30 सितंबर को ऑडिट रिपोर्ट फाइल हो जानी चाहिए। तो यहां पर बोला गया है कि एडिशनल एम्प्लॉय कॉस्ट का अगर आप बेनिफिट लेना चाहते हो तो 30 सितंबर तक ये सारी चीजें आपकी ऑडिट रिपोर्ट में मेंशन होनी चाहिए। मैं पानी पी लेता हूं, आप वीडियो लाइक कर दो। आओ देखो, अब ये तो हो गया। अब मीनिंग ऑफ सर्टेन टर्म्स देखते हैं। ठीक है, पहली बात, ये एडिशनल एम्प्लॉय कॉस्ट जिसका 30% हमें रिडक्शन मिलने वाला है, इसका मतलब क्या है? तो देखो, टोटल इमोल्यूमेंट्स पेड और payable to additional employees employed during the previous year. ठीक है, इमोल्यूमेंट्स का मतलब पेमेंट्स, तो जितना भी आपने पेमेंट पे किया या पे करने वाले हो to additional employees employed during the previous year. एक और वर्ड पे ध्यान देना, एडिशनल एम्प्लॉइज, एडिशनल एम्प्लॉइज। ठीक है, अब मेरे को एक बात बताओ, एडिशनल एम्प्लॉइज बोला है यहाँ पर, न्यू एम्प्लॉइज नहीं बोला है, ठीक है। इसका क्या मतलब हुआ? सपोज मेरे पास कोई एक एडिटर है, वीडियो एडिटर है, ठीक है, उसको मैं महीने का पैंतीस हजार रुपये देता हूँ सपोज, राइट, कि मेरी वीडियोस को वो एडिट करेगा, उसको मैं महीने का पैंतीस हजार देता हूँ, ठीक। अब मैंने उस एडिटर को निकाल दिया और उसकी जगह कोई नया एडिटर रख लिया और नए एडिटर को भी मैं पैंतीस हजार रुपये देता हूँ, तो क्या मैंने कोई एडिशनल कॉस्ट इनकर की? क्या मैंने कोई एडिशनल कॉस्ट इनकर की? तो इसलिए यहाँ पर न्यू एम्प्लॉइज नहीं बोला है, यहाँ पर एडिशनल एम्प्लॉइज बोला है। अगर मैं अपने एग्जिस्टिंग एडिटर के अलावा कोई एक नया एडिटर हायर करता हूं और उसको मैं तीस हजार या पैंतीस हजार रुपए महीने देता हूं, तो that thirty five thousand rupees would constitute would constitute as an additional payment, right. लेकिन अगर मैं एक, अ, उसको हटाकर, एक एडिटर को हटाकर, एक एम्प्लॉय को हटाकर दूसरे एम्प्लॉय को रख रहा हूं, तो कहां हुई एडिशनल कॉस्ट, ठीक है। देखो तो मीनिंग ऑफ सर्टेन टर्म्स में additional employee cost, total emoluments paid are payable to additional employees employed during the previous year in case of an existing business. अब देखो, additional employee cost shall be nil if, जो अगर आपका बिजनेस एग्जिस्टिंग है तो एडिशनल एम्प्लॉय कॉस्ट आपकी निल होगी अगर, अगर क्या, if there is no increase in the number of employees from the total number of employees employed as on the last date of the preceding year, right? अभी हम प्रीवियस ईयर बाईस तेईस के बारे में बात कर रहे हैं, तो हम कहेंगे बाईस तेईस में एडिशनल एम्प्लॉय कॉस्ट निल आई अगर नंबर ऑफ एम्प्लॉइज इन बाईस तेईस will be the same as on as the number of employees as on thirty first of March two thousand twenty two. पिछले प्रीवियस ईयर के आखिरी दिन जो भी नंबर ऑफ एम्प्लॉइज थे अगर उतने ही रहे बाईस तेईस में तो कोई एडिशनल कॉस्ट नहीं लगी मानी जाएगी। If emoluments are paid otherwise than by way of account pay check or account pay bank draft or by use of electronic clearing system through a bank account or through any other prescribed electronic mode, credit card, debit card, net banking, I M P S, U P I, R T G S, uh, N E F T वगैरह वगैरह, ठीक है। तो अगर हमने इमोल्यूमेंट्स इन सब इलेक्ट्रॉनिक मोड्स के अलावा पे किए तो भी एडिशनल कॉस्ट को निल माना जाएगा, एडिशनल एम्प्लॉय कॉस्ट को निल माना जाएगा। आइए देखिए, in the first year of new business, यहां पर ये क्या था, in case of an existing business, right. Existing business के केस में additional employee cost shall be nil if, दो चीजें बताई गई यहां पर, पहला अगर नंबर ऑफ एम्प्लॉइज में कोई इंक्रीज नहीं हुआ और दूसरा अगर आपने पेमेंट कैश वगैरह में किया तो, ठीक है। दूसरा, in the first year of new business, अगर आपका फर्स्ट ईयर है, नया बिजनेस आपने स्टार्ट किया, उसका पहला साल है, emoluments paid और payable to the employees employed during that previous year shall be deemed to be the additional employee cost. अब ऑब्वियसली जितने भी, जितना भी आप पेमेंट एम्प्लॉइज को कर रहे हो वो सारा का सारा आपकी एडिशनल एम्प्लॉय कॉस्ट हो जाती है। एडिशनल एम्प्लॉय का क्या मतलब है? एडिशनल एम्प्लॉय का क्या मतलब है? An employee who has been employed during the previous year and whose employment has the effect of increasing the total number of employees employed by the employer as on the last date of the preceding year. इसका मतलब क्या हो गया?
कि सपोज बाईस तेईस में, बाईस तेईस में मेरे पास तीस एम्प्लॉइज थे, बाईस तेईस में मेरे पास तीस सॉरी इक्कीस बाईस में, इक्कीस बाईस में मेरे पास सपोज ट्वेंटी नाइन एम्प्लॉइज थे। अब मैंने एक और एम्प्लॉयर को हायर किया, या फिर मैं ऐसे बोलूं कि मैंने दो एम्प्लॉइज निकाल दिए, एक एम्प्लॉय और मैंने सॉरी एक एम्प्लॉय निकाल दिया और उसकी जगह दो एम्प्लॉइज हायर किए, राइट। अब अगर ट्वेंटी नाइन में से एक एम्प्लॉय हटा दूंगा मैं तो मेरे कितने हो जाएंगे, ट्वेंटी एट हो जाएंगे, राइट। और मैंने दो नए एम्प्लॉइज हायर कर दिए, दो नए एम्प्लॉइज हायर किए, ये बाईस तेईस की बात बता रहा हूं मैं, तो थोड़ा सा और डिटेल में बताता हूं आपको। इधर देखो, इधर थोड़ा साफ साफ, ठीक है। इक्कीस बाईस में मेरे पास एंड में देखा जाए तो ट्वेंटी नाइन एम्प्लॉइज थे, ठीक है। ट्वेंटी वन ट्वेंटी टू में मेरे पास ट्वेंटी नाइन एम्प्लॉइज थे। ट्वेंटी टू ट्वेंटी थ्री में क्या हुआ, ये ट्वेंटी नाइन एम्प्लॉइज में से मैंने दो एम्प्लॉइज को निकाल दिया, अब ये ट्वेंटी सेवन एम्प्लॉइज बचे, सॉरी एक एम्प्लॉय को निकाला, क्या कर रहा हूं मैं, Nishant Kumar, क्या करते हो तुम, एक एम्प्लॉय को निकाल दिया तो ये ट्वेंटी एट एम्प्लॉइज बचे। फिर मैंने दो और एम्प्लॉइज को हायर कर लिया तो ये थर्टी एम्प्लॉइज आ गए, ठीक है। तो प्रीवियस ईयर के लास्ट डे पे ट्वेंटी नाइन थे और अभी मेरे पास थर्टी हो गए, तो एडिशनल एम्प्लॉय मेरा एक हो गया, ठीक है, एडिशनल एम्प्लॉय मेरा एक हो गया है। तो एडिशनल एम्प्लॉय क्या, an employee who has been employed during the previous year, मतलब बाईस तेईस, प्रीवियस ईयर मतलब बाईस तेईस, ठीक है, and whose employment has the effect of increasing the total number of employees employed by the employer as on the last day of the preceding year, last day of the preceding year मतलब इक्कीस बाईस, ठीक है, थर्टी फर्स्ट मार्च बाईस, थर्टी फर्स्ट मार्च बाईस, थर्टी फर्स्ट मार्च बाईस, last day of the preceding year, यही है थर्टी फर्स्ट मार्च दो हजार बाईस, ठीक है। एक्सक्लूजन्स फ्रॉम द डेफिनेशन, अब एडिशनल एम्प्लॉय को कौन नहीं, कौन कौन एडिशनल एम्प्लॉय नहीं माने जाएंगे। An employee whose total emoluments are more than twenty five thousand rupees per month. आहा, अगर किसी एम्प्लॉय की सैलरी पच्चीस हजार रुपए महीने से ज्यादा है तो उसको यहां पर नहीं काउंट किया जाएगा। <coughs> मतलब आप समझ रहे हो, this section is purely made with the intention of promoting jobs to the people who are earning less than twenty five thousand rupees per month. ठीक है, मतलब ऐसा नहीं कि अगर आप बड़े-बड़े मैनेजर्स को हायर कर लो जिनको आप लाखों रुपए महीने के दे रहे हो और फिर उसकी आप थर्टी परसेंट का डिडक्शन क्लेम कर लो, नहीं, ठीक है, वो तो आपको क्लेम करना ही पड़ेगा, वो, वो सॉरी वो तो आपको हायर करना ही पड़ेगा क्योंकि वो आपकी बिजनेस नीड है। यहां पर तो प्रमोशन के लिए कि भाई जिससे अनएम्प्लॉयमेंट रेट थोड़ा सा कम हो तो उसके प्रमोशन के लिए, क्योंकि देखो किसी कोई भी बंदा अगर उसकी काबिलियत होगी ना तो उसको बहुत आराम से जॉब मिल जाएगी, राइट। कोई किसी भी बंदे की अगर काबिलियत होगी बहुत आराम से जॉब मिल जाएगी और कंपनीज भी उसको बहुत आराम से ले लेंगी और अच्छी सैलरी पे देंगी, ठीक है। लेकिन जो बच्चे, जो लोग मतलब कायदे से पढ़े लिखे नहीं हैं या उन्होंने कॉलेज में बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट किया है या उन्होंने बस ऐसी रट्टे मार मार कर पास कर लिया है, who are not employable per se, तो उनको तो उतनी अच्छी जॉब नहीं मिल पाएगी, तो वो सस्ते में भी काम करने के लिए तैयार हो जाते हैं। पंद्रह हज़ार रुपये, बीस हज़ार रुपये, बाईस हज़ार रुपये, तेईस हज़ार रुपये महीने में वो काम करने के लिए तैयार हो जाते हैं, राइट। तो कंपनीज उनको रख लेती हैं, ये सोचते हैं कि चल यार ठीक है इससे थोड़ा बहुत काम करा लेंगे और प्लस थर्टी परसेंट का एडिशनल डिडक्शन भी मिल जाएगा तीन साल के लिए, ठीक है।
तो देखो, तो an employee whose total emoluments are more than 25,000 rupees per month, तो एक ऐसा एम्प्लॉय जिसकी सैलरी पच्चीस हजार रुपए महीने से ज्यादा है, उसकी सैलरी पर 30% का रिडक्शन आपको 80, अ, ये वाला जो डबल जे डबल ए वाला सेक्शन है इसमें नहीं मिलेगा। फिर an employee for whom the entire contribution is paid by the government under the Employees Pension Scheme notified in accordance with the provisions of the Employees Provident Funds and Miscellaneous Provisions Act 1952। तो कुछ ऐसे भी एम्प्लॉइज होते हैं जिनकी सारी की सारी सैलरी सरकार पे करती है, तो उसका भी आपको रिडक्शन नहीं मिलेगा। An employee who does not participate in the recognized provident fund, तो जो भी बंदा, जो भी एम्प्लॉय आरपीएफ में इन्वेस्टमेंट नहीं करता है तो उसका भी आपको डिडक्शन नहीं मिलेगा। चौथा, an employee employed for a period of less than 240 days during the previous year, तो कोई एम्प्लॉय आपने हायर किया, उसको 240 दिन के, 240 दिन के अंदर अंदर ही आपने उसको निकाल दिया, तो उसका काउंट नहीं किया जाएगा। In case, uh, of an assessee engaged in the business of manufacturing of apparel or footwear or leather products, an employee employed for a period of less than 150 days during the previous year. तो अगर आपका ये जूते वूते बनाने का, uh, काम है और आपने उसमें एम्प्लॉय को हायर किया और 150 दिन के अंदर अंदर निकाल दिया, तब भी उसको काउंट नहीं किया जाएगा। ठीक है, मतलब, अ, यहाँ पर तो 150 के ऊपर था ना, यहाँ पर 240 दिन के अंदर अंदर था, यहाँ 150 ही दिन के अंदर अंदर, 150 ही दिन के अंदर अंदर अगर निकाल दिया तो उसको नहीं माना जाएगा। मतलब 240, अगर कोई 230 दिन के लिए रहा किसी कंपनी में, सपोज बाटा ने हायर किया, अब बाटा ने 230 दिन के बाद उसको निकाल दिया, तो वो एडिशनल एम्प्लॉय मान लिया जाएगा क्योंकि 150 दिन के ऊपर हो गया। ठीक, note, If an employee is employed during the previous year for less than 240 days or 150 days as the case may be, but is employed for a period of 240 days or 150 days, uh, as the case may be, in the immediately succeeding year, he shall be deemed to have been employed in the succeeding year. इसका मतलब क्या हो गया? सपोज किसी नए एम्प्लॉय की हायरिंग मार्च में ही हुई, राइट, मार्च में ही हुई। अब मार्च में सपोज फर्स्ट मार्च से अगर किसी की जॉब लगी तो कैसे वो 150 दिन या 240 दिन कंप्लीट कर लेगा? नहीं कर सकता। तो सरकार ने कहा चल ठीक है, अगर मान लो 21-22 में आपने उसको हायर किया था, सपोज आपने उसको फर्स्ट मार्च 2022 में हायर किया था, ठीक है, अब फर्स्ट मार्च 2022 से 30 ही दिन हुए या 31 दिन मान लो आप, राइट, तो अभी 21-22 में तो चौबीस, अ, 240 दिन या 150 दिन से कम रहा वो, लेकिन 22-23 में अगर वो 150 दिन या 240 दिन से ज्यादा रहा, अगर 22-23 में, मतलब वही एम्प्लॉइज जो फर्स्ट मार्च 2022 में, अ, एम्प्लॉय कर लिए गए थे, अगर वो 22-23 में 240 दिन या 150 दिन से ज्यादा के लिए एम्प्लॉयड रहे तो ये मान लिया जाएगा कि उनको 22-23 में ही एम्प्लॉय किया गया था, एंड हेंस आपको 30% का डिडक्शन 22-23, 23-24, 24-25 में मिलेगा। ठीक है, फिर 21-22 में नहीं मिलेगा, right. Accordingly, the employer would be entitled to deduction of 30% of the additional employee cost on such employees for 3 years from the succeeding year, right? Emoluments का क्या मतलब होता है? तो any sum paid or payable to an employee in lieu of the employment by whatever name called, तो जितना भी पैसा दे रहे हो किसी भी नाम से, चाहे सैलरी, रेंट, कमीशन, रेंट तो नहीं, कमीशन, फीस, ब्रोकरेज, किसी भी नाम से दे रहे हो तो वो हो जाएगा। एक्सक्लूजन्स फ्रॉम द डेफिनेशन, अब इमोल्यूमेंट्स में क्या-क्या नहीं आएगा।
ठीक है, इमोल्यूमेंट्स में क्या-क्या चीजें नहीं आएंगी, आ जाओ वो देखते हैं। Any contribution paid or payable by the employer to any pension fund or provident fund or any other fund for the benefit of the employee under any law for the time in force. तो अगर एम्प्लॉयर ने कुछ, अ, किसी पेंशन फंड वगैरह में एम्प्लॉय के बिहाफ पर पैसा जमा किया तो वो इमोल्यूमेंट में नहीं माना जाएगा। <coughs> Any lump sum payment paid or payable to an employee <coughs> at the time of termination of his service or superannuation or voluntary retirement such as gratuity, severance pay, leave encashment, voluntary retrenchment benefits, communication of the uh, commutation of the pension and the like. तो इनको भी emoluments में नहीं माना जाएगा। I am sure यहाँ तक की बात आप सबको समझ में आ गई। बोलो रिश्ते फॉरएवर, बोलो रिश्ते फॉरएवर। ठीक है, आओ सर शुरू करते हैं। अगला यहाँ पर क्या है, अब आ जाओ क्वेश्चन देखते हैं। इस क्वेश्चन से बहुत सारी चीजें आपको क्लियर होंगी। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, आप प्लीज वीडियो को फटाफट से लाइक कर दीजिए। Let's see. Mister A has commenced the business of manufacture of computers on 1st April 2022. ठीक, 1st April 2022. Give it up for Mr. A. Very good, Mr. A. He has employed 350 new employees during the previous year 22-23, details of whom are as follows. ठीक है, तो नंबर ऑफ एम्प्लॉइज 75, date of employment 1st April, regular employees हैं आपके। अच्छा, कैजुअल एम्प्लॉइज के केस में नहीं मिलेगा, ठीक है, कैजुअल एम्प्लॉइज के केस में आपको, अ, वो, जो है, अ, एडिशनल एम्प्लॉइज नहीं माना जाएगा, ठीक है, कैजुअल एम्प्लॉइज को नहीं माना जाएगा। तो देखो फर्स्ट अप्रैल 2022 रेगुलर एम्प्लॉय है और मंथली इमोल्यूमेंट्स कितने, 24,000 है। तो क्या इनके कॉस्ट पर जो भी आप इनको 24,000 रुपए इंटू 12 इंटू 75 करोगे उसका 30% आपको डिडक्शन मिलेगा एटी डबल जे डबल ए में? हाँ। एम्प्लॉय की कॉस्ट 25,000 से कम है, राइट। एम्प्लॉय 240 दिन से ज्यादा के लिए हायर्ड है, राइट, और एम्प्लॉय रेगुलर एम्प्लॉय है, ठीक। दूसरा 125 एम्प्लॉइज को हायर किया फर्स्ट मई 2022, तो डेफिनेटली 240 दिन से तो ज्यादा ही हो गया। रेगुलर एम्प्लॉय है, लेकिन टोटल मंथली इमोल्यूमेंट्स कितने, 26,000 रुपए। तो क्या ये 26,000 रुपए हम काउंट करेंगे? ये 26,000 रुपए हम बिल्कुल भी काउंट नहीं करेंगे, ठीक है। मतलब ये जो 125 एम्प्लॉइज हैं इनको हम लोग बिल्कुल भी काउंट नहीं करेंगे। क्यों काउंट नहीं करेंगे? क्यों कि इनकी जो मंथली पेमेंट है वो 25,000 रुपए से ज्यादा है। 50 एम्प्लॉइज को फर्स्ट अगस्त को, अ, हायर किया गया, कैजुअल एम्प्लॉइज हैं और, अ, 24,500, तो भले ही ये 24,500 है, 25,000 से कम है, बट क्योंकि ये कैजुअल एम्प्लॉइज हैं तो इसलिए इनको भी एडिशनल, अ, कॉस्ट में नहीं माना जाएगा, इसको भी हम लोग माइनस कर देंगे। और 100 एम्प्लॉइज फर्स्ट सितंबर 2022 ये रेगुलर एम्प्लॉइज हैं और, अ, twenty fourth, twenty fourth, uh, sorry, twenty four thousand इनके इमोल्यूमेंट्स हैं, राइट। तो 24,000 के जो इनके इमोल्यूमेंट्स हैं तो ये भी 25,000 से कम है, तो इसको भी एडिशनल एम्प्लॉय कॉस्ट मान लिया जाएगा। लेकिन क्योंकि ये फर्स्ट सितंबर 2022 को हुआ है तो इसने 240 दिन कैसे कंप्लीट किए, 240 दिन इसने कंप्लीट नहीं किए, ठीक है। 180 दिन ही तो हुए, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, 6 महीने, ऑलमोस्ट 180 दिन, बयासी तिरासी कुछ ऐसी होगा, ठीक है। तो फर्स्ट सितंबर को अगर इसने ज्वाइन किया हुआ है तो इवन दो रेगुलर एम्प्लॉय है, पच्चीस हजार रुपये महीने, पच्चीस हजार रुपये से कम की तनख्वाह है महीने की, लेकिन फिर भी इसको काउंट नहीं किया जाएगा क्योंकि 240 दिन से कम के लिए एम्प्लॉयड थे। मैं पानी पी लेता हूं, आप लाइक कर दो वीडियो को, है ना, कितना अच्छा होगा अगर मैं पानी पीऊंगा और आप वीडियो को लाइक कर दोगे, कितना मजा आएगा। हम्म, डन। तो अब करना क्या है, regular employees participate in recognised provident fund while the casual employees do not. ठीक, Compute the deduction, if any, available to Mr. A for assessment year 23-24 if the profits and gains derived from the manufacture of computers at year is 75 lakh rupees and his total turnover is 10.16 crore rupees. What would be your answer if Mr. A has commenced the business of manufacture of footwear on 1st April 2022? ठीक है, अब देखो, तो Mr. A is eligible for reduction under section 80 double J double A since he is subject to tax audit under section 44 AB for assessment year 23-24. ऐसे पता चल रहा है कि ये इनका जो, अ, टोटल टर्नओवर थी वो 10.16 करोड़ से ऊपर थी। ठीक है, 10.16 करोड़, अ, मतलब 10.16 करोड़ की थी, मतलब 10 करोड़ से ऊपर थी, तो 10 करोड़ से ऊपर पर ऑडिट रिपोर्ट बनानी पड़ती है। ठीक है, तो and he has employed additional employees during the previous year 22-23. अब देखो, अगर ये मैन्युफैक्चर ऑफ कंप्यूटर्स में तो एडिशनल एम्प्लॉय कॉस्ट कितनी आएगी, चौबीस हजार रुपए इंटू बारह इंटू पचहत्तर। अब ये 75 कहां से आएगा, देखो हम 350 में से ये 125 एम्प्लॉइज माइनस करेंगे, ये 50 एम्प्लॉइज माइनस करेंगे, ये 100 एम्प्लॉइज माइनस करेंगे। ठीक है, क्योंकि ये पच-, 125, ये 50 और ये 100, इनको एडिशनल एम्प्लॉइज माना ही नहीं जा सकता for the reasons that we have just discussed, right. तो ये कितना आएगा, ये आएगा आपका 350 माइनस 125 माइनस 50 माइनस 100, तो ये आ जाएगा आपका 75। तो 75 एम्प्लॉइज हुए, 75 एम्प्लॉइज हुए, यही है 75 एम्प्लॉइज। ठीक है, और, अ, ये, अ, चौबीस हजार रुपये महीना, 12 महीना, तो चौबीस हजार रुपये 12 महीना 75 एम्प्लॉइज, तो ये दो लाख, दो करोड़ सोलह लाख का आया। और एटी जे जे डबल ए में कितना मिलेगा, 30% ऑफ दिस, तो ये आ जाएगा चौंसठ लाख अस्सी हजार रुपए। ये वही है यार, इसको आप लोग देख लेना अपने आप, 350 है ये। ठीक है, उसके बाद casual employees on first August, casual employees on first August कितने हैं, ये 50 एम्प्लॉइज हैं, तो casual employees on first August आ गए 50। उसके बाद regular employees on first May, regular employees on first May आ गए आपके 125, 125 को माइनस किया। उसके बाद ये जो आपके रेगुलर एम्प्लॉइज हैं बाद वाले कितने हैं, 100 है, इन 100 को माइनस किया। ठीक है, तो कितना है 225 और 50, तो 275, 275 माइनस हो गए और बचे ठीक है, बच गए आपके पास 75 एम्प्लॉय। <clears throat> ठीक, अच्छा, अब अगर ये फुटवेयर में एम्प्लॉयड होता, अगर मान लो ये फुटवेयर का बिजनेस स्टार्ट किया होता, if Mister A had commenced the business of manufacture of footwear on 1 April 2022, तो फुटवेयर का बिजनेस अगर शुरू किया होता तो फिर 240 की लिमिट हट के 150 रह जाती। तो क्या हम इनको, इन 100 लोगों को माइनस करते? इन 100 लोगों को तब हम माइनस नहीं करते। तो हमारे पास तब टोटल एडिशनल कॉस्ट कितनी आती? 175 एम्प्लॉइज पर आती, 75 into 12 into 24,000 plus 100 into, uh, 100 into 6 into 24,000। ठीक है, क्योंकि ये फर्स्ट सितंबर को जो लोग एम्प्लॉय हुए हैं इनकी जो सैलरी है वो 25,000 से कम है, ठीक, और इन्होंने 150 डेज से ज्यादा काम किया है, और अगर 150 डेज से ज्यादा है फुटवेयर वगैरह वाली कंपनी में तो फिर इसको एडिशनल एम्प्लॉय कॉस्ट में माना जाता है। तो 350 में से सिर्फ ये 125 माइनस होंगे और ये 50 माइनस होंगे, तो 75 एम्प्लॉइज ये और 100 एम्प्लॉइज ये, ये हमारे एडिशनल एम्प्लॉय कॉस्ट के होंगे। तो इस पर एडिशनल एम्प्लॉय कॉस्ट कितनी आएगी इन 75,000 एम्प्लॉइज के लिए? 24,000 इंटू 12, क्योंकि these 75 employees were employed from 1 April 2022, तो 12 महीने इन्होंने सर्व किया। लेकिन ये जो 100 एम्प्लॉइज हैं these were employed on 1 September 2022, तो इन्होंने 6 महीने सर्व किया, तो 24,000 इंटू 6 इंटू 100, ये भी आपका आ जाएगा। सबको टोटल करेंगे, उसका 30% लेंगे, वो रिडक्शन आपको मिल जाएगा। ठीक, अगर mister A manufacture of footwear में थे तो फिर कितना मिल जाएगा? ये 1 सितंबर का भी मिल जाएगा। तो देखो 24,000 इंटू 7 इंटू 100, 24,000 इंटू 7, अच्छा 6 का नहीं होगा, स-, वो फर्स्ट सितंबर है ना, वो तो ठीक है, कोई बात नहीं। सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, ठीक है, तो 5 6 7, 7 महीने के लिए ये मिल गया। और 2 करोड़ 16 लाख हम पहले निकाल चुके थे, तो अभी 30% ऑफ 3 करोड़ 84 लाख, 1 करोड़ 15 लाख 20 हजार रुपए का आपको रिडक्शन मिल जाएगा। आई एम श्योर सबको समझ में आ गया। बोलो स्टेट फॉरएवर, बोलो स्टेट फॉरएवर, स्टेट फॉरएवर, बोलो स्टेट फॉरएवर। और वीडियो आप लोग लाइक कर दीजिए। नेक्स्ट हम आते हैं 80QQB पर कि अगर author of certain books other than text books उनको रॉयल्टी मिलती है तो उनको रिडक्शन मिल जाता है 80QQB में। लेट्स सी एलिजिबल असेसी कौन है? Resident individual being an author of any book other than text books whose gross total income includes eligible income. Eligible income मतलब क्या है? Income derived by him in exercise of his profession on account of lump sum consideration for assignment or grant of any of his interests in copyright of any book being a work of literary, artistic or scientific nature, or royalty or copyright fees whether receivable in lump sum or otherwise in respect of such book. Basically book लिखी, royalty मिली, eligible income है। अपनी total income में उस eligible income को, royalty income को आप include करोगे, PGBP में वो जाएगी और उससे फिर आपको, अ, deduction मिल जाएगा। Deduction मिलेगा आपको 80QQB में। ठीक।
Notes. Books shall not include brochures, commentaries, diaries, guides, journals, magazines, newspapers, pamphlets, textbooks for school, tracts or other publications of similar nature. तो अगर आपने ये सब लिखा तो आपको इसमें QQB का रिडक्शन नहीं मिलेगा। Lump sum in regard to royalties or copyright fees includes an advance payment on account of royalties or copyright fees. Common sense. Amount of deduction will be lower of the following. ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। 100% of such eligible income और 3 लाख रुपीस। तो 100% ऑफ रॉयल्टी या 3 lakh rupees, whichever is lower, उसका रिडक्शन आपको QQB में मिल जाएगा। Amount of eligible income before allowing expenses attributable to such income shall not exceed 50% of the value of the books sold during the previous year. However, this condition is not applicable where the royalty or copyright fees is receivable in lump sum in lieu of all rights of the author of the book. आइए इसको समझते हैं हम लोग। क्या है कि जो भी आपकी एलिजिबल इनकम है, मतलब जो भी आपकी रॉयल्टी है, राइट, वो वैल्यू ऑफ बुक्स सोल्ड के 15% से ज्यादा की नहीं होनी चाहिए। मतलब gross royalty income should not be more than 15% of the value of books sold, right. Usually क्या होता है कि सपोज मैंने कोई किताब लिखी, मैंने शुचिता प्रकाशन को दे दी, मैंने कहा छापो। शुचिता प्रकाशन ने सपोज एक किताब 500 रुपए की छापी, राइट, और शुचिता प्रकाशन ने कहा कि हम आपको हर सेल पर 10% की रॉयल्टी देंगे। तो अब एमआरपी अगर पाँच सौ रुपए, पाँच सौ रुपए पर बुक बिक रही है, पाँच सौ रुपए स्टूडेंट से लिया जा रहा है, तो उसका 10% मेरे को मिलेगा, राइट। लेकिन 15% तक सरकार कहती है ठीक है 15% तक की रॉयल्टी हो सकती है, लेकिन अगर रॉयल्टी आपकी 15% से भी ज्यादा है तो यार क्या है मतलब, ठीक है, फिर तो आपकी घर की कंपनी है, राइट। तो यहाँ पर वही बात हो गई कि बुक्स की जो वैल्यू है उसकी 15% से ज्यादा अगर आपकी ग्रॉस रॉयल्टी हुई, ग्रॉस रॉयल्टी का मतलब कि ऐसा नहीं कि रॉयल्टी आपने कर लिया, ठीक है, रॉयल्टी का खर्चा आपने, रॉयल्टी की इनकम आपने ली, फिर जो भी आपने खर्चे किए होंगे उसको भी तो आप क्लेम करते रहोगे ना, रॉयल्टी इनकम के अगेंस्ट आप खर्चे क्लेम करोगे। तो खर्चे क्लेम करने से पहले की जो आपको रॉयल्टी मिली, मतलब फ्लैट जो भी आपको रॉयल्टी मिली, वो आपकी वैल्यू ऑफ बुक्स सोल्ड के 15% से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। However, this condition is not applicable where the royalty or copyright fees is receivable in lump sum in lieu of all rights of the author of the book. अगर लंप सम में मिलेगा तो ऑफ कोर्स इसको नहीं काउंट किया जाएगा। Royalty income earned from foreign sources, अगर विलायती सोर्सेज से, अ, वो मिल रही है रॉयल्टी तो कैसा होगा? Where the assessee earns any income from any source outside India, he should bring such income into India in convertible foreign exchange within a period of 6 months from the end of the period, previous year in which such sum is earned, or within such further period as the competent authority may allow in its behalf, in this behalf for the purpose of claiming deduction under this section. मतलब मैंने कोई बुक लिख दी, ठीक है, अब मेरी बुक हो गई इंटरनेशनल बेस्ट सेलर, भाई साहब यूएस में हर बुक स्टोर पे Nishant Kumar, Nishant Kumar, Nishant Kumar छपा पड़ा है, ठीक है। अब यूएस में मेरे को अर्न हुई वो इनकम, क्या उस इनकम का डिडक्शन मैं इंडिया में ले सकता हूँ? ऑफ कोर्स ले सकता हूँ। कैसे ले सकता हूँ? ऐसे ले सकता हूँ कि सपोज, इक्कीस बाईस में मैंने किताब छापी, इक्कीस बाईस में यूएस में बेस्ट सेलर हो गई वो, राइट। तो इक्कीस बाईस में मुझे जितना भी पैसा मिला वो बाईस तेईस के शुरू के छह महीने के अंदर अंदर मैं यहाँ पर ले आऊँ, राइट। तो मुझे इक्कीस बाईस में उसका रिडक्शन मिल जाएगा। बाईस तेईस में जो भी मेरे को बाहर अर्न हुई, जो भी मेरे को बाहर पैसा मिला, उस, उस पैसे को मैं तेईस चौबीस के पहले छह महीने, तेईस चौबीस का पहला छह महीना मतलब अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त, मतलब थर्टी फर्स्ट अगस्त के अंदर अंदर मेरे को वो पैसा इंडिया में लेकर आ जाना चाहिए in convertible foreign exchange. The competent authority shall mean the Reserve Bank of India or such other authority as is authorized under any law for the timing in force regulating payments and dealings in foreign exchange. तो इसका मतलब ये हो गया, अगर आरबीआई ने मुझसे कह दिया कि नहीं नहीं यार निशांत तू तो अपना भाई है यार, ठीक है, और तू अपना भाई है तो तेरे को छह महीने के अंदर अंदर लाने की जरूरत नहीं है, तो जा तू साल भर में ले आ, ठीक है। तो साल भर में अगर मैं ले आया तो फिर मुझे तब भी उसका रिडक्शन मिल जाएगा। कंडीशन क्या है? Assessee must furnish a certificate in prescribed form and manner duly verified by the person responsible for making such payment to the assessee along with return of income. मतलब मेरी किताब अगर शुचिता प्रकाशन छापता है तो शुचिता प्रकाशन को मुझे एक प्रॉपर सर्टिफिकेट देना पड़ेगा कि हाँ ये रॉयल्टी हम ही ने Nishant Kumar को दी है, और मुझे उस सर्टिफिकेट के साथ साथ अपना रिटर्न भी असेसिंग ऑफिसर को दिखाना पड़ेगा। No double deduction. No deduction shall be allowed under any other provision of this act in any assessment year in respect of income for which deduction is allowed under this section. आइए सर, ये भी हो गया। अब आ जाओ, इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन किया जाए तो बड़ा मजा आएगा, बड़ा मजा आएगा। लेट्स सी, icai के स्टडी मटेरियल का इलस्ट्रेशन नंबर 17। आइए देखते हैं। मिस्टर आकाश, ये देखो भाई साहब, जिंदगी भर इसने अपने माँ बाप को कोसा, कोसा होगा। डबल ए, रोल नंबर 1, सबसे पहला। मेरा एक दोस्त है आशीष, उसका भी बेटा हुआ, तो मैंने पूछा क्या नाम रखा है, कहता है एस से रखने का है। पंडित पंडित ने बताया होगा किसी, एस से रखना है। मैंने कहा बड़ी अच्छी बात है, ये शुरुआत वाला भी नहीं है और ये लास्ट वाला भी नहीं, ये बंदा बीच में कहीं पर बैठेगा, ठीक है, क्योंकि बच्चों का नाम रखते हुए ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है कि भाई नाम क्या रखो, राइट, क्योंकि अगले 18 साल उसी पर डिपेंडेंट है भाई साहब। उस बच्चे के अगले 18 साल, उस ब-, अगले 18 साल क्या, उस बच्चे की जिंदगी की शुरुआती 18 साल इसी बात पे डिपेंडेंट है कि उसका नाम क्या है, ठीक है। अब आपने नाम रख दिया आकाश, डबल ए के ए एस एच, तो इसका तो रोल नंबर डेफिनेटली 1 बनेगा। अब इसका रोल नंबर 1 बनेगा, वाइवा में सबसे पहले ये जाएगा, एग्जाम हॉल में सबसे पहले ये बैठेगा, सबसे पहले तड़ी इसको पड़ेगी, कोई भी टेस्ट होगा सबसे पहले यही आएगा, बेचारा, कोई बात नहीं। Mister Akash received royalty of two lakh eighty-eight thousand rupees from a foreign country for a book authored by him, being a work of literary nature. The rate of royalty is 18% of the value of the book. So, oh my God, like this is like killing it, man. 18%? How? Not possible. The expenditure incurred by him for earning this royalty was 40,000 rupees. ठीक है जी. Amount remitted to India till 30th September 2022 is two lakh thirty thousand rupees. The remaining amount was not remitted till 31st March 2023. एक सेकंड, छह महीने क्या सितंबर में आता है? वही मैं सोचा था अगस्त कैसे आ गया, अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त सितंबर, वही तो पता नहीं क्या हो गया। मैं, मेरी मैथ्स थोड़ी सी कमजोर होती जा रही है, ठीक है, मेरी मैथ्स कमजोर होती जा रही है। अभी फर्स्ट सितंबर से थर्टी फर्स्ट मार्च मैंने छह महीने काउंट कर लिए थे, जबकि थे सात महीने। अभी फर्स्ट अप्रैल से लेकर छह महीने काउंट करने थे तो मैंने थर्टी फर्स्ट अगस्त को बता दिया। पता नहीं क्या ही हो रहा है। मैं NISH10 कोड यूज करके अनअकैडमी प्लस का Subscription लूंगा और मैं ca foundation की मैथ्स पढ़ूंगा, तो मेरी मैथ्स फिर जब कायदे से स्ट्रांग होगी उसके बाद फिर मैं ये सारे मंथली कैलकुलेशंस करूंगा, ठीक है। ऑलराइट, आइए। So the rate of royalty is 18% of the value of books. The expenditure incurred by him for earning this royalty was 40,000 rupees. ठीक, तो रॉयल्टी आपको ग्रॉस रॉयल्टी कितनी मिली? दो लाख अठासी हजार रुपए की मिली, चालीस हजार का आपने खर्चा कर दिया। Amount remitted to India till thirtieth September 2022 is two lakh thirty thousand rupees. तो आपको दो अट्ठासी का मिलेगा या दो तीस का मिलेगा? आपको दो तीस का मिलेगा। पहली बात तो ये जो रॉयल्टी मिली ये एनीवे अट्ठारह percent of the value of the books मिली है, तो पहले तो इसकी पंद्रह परसेंट कैलकुलेट करनी पड़ेगी कि पंद्रह परसेंट कितना है, राइट। और फिर पंद्रह परसेंट में से हम देखेंगे कि इसने दो लाख तीस हजार इंडिया में रेमिट किया है तो दो लाख तीस हजार का ही मिलेगा। फिर दो लाख तीस हजार अगर कम हुआ तो उसमें से फोर्टी थाउजेंड माइनस कर देंगे और वो आपकी डिडक्शन आपको मिल जाएगा, ठीक। The remaining amount was not remitted till 31st March 23. Compute the amount includable in the gross total income of Mr. Akash and the amount of deduction which will be eligible for deduction under section 80, uh, 80 QQB. ठीक, <coughs> ओके। Gross total income में कितना काउंट किया जाएगा? तो gross total income में तो two lakh eighty eight thousand जितनी रॉयल्टी मिली है माइनस एक्सपेंडिचर चालीस हजार, तो दो लाख अड़तालीस हजार gross total income में काउंट किया जाएगा, ठीक है। दो लाख अड़तालीस हजार रुपए gross total income में इंक्लूड किया जाएगा। पर डिडक्शन कितने का मिलेगा तो उसके लिए फिर हम लोगों को काफी सारी चीजें करनी होंगी। तो देखो, the net royalty of two lakh forty eight thousand rupees, that is two eighty eight less forty thousand being expenditure in to earn such income is includable in gross total income. अब डिडक्शन कितने का मिलेगा? तो पहले तो ये देखो कि दो लाख अट्ठासी हजार तो अट्ठारह percent of the value of the books है, ठीक है। तो पंद्रह percent of the value of books कितना आएगा? तो पहले वैल्यू ऑफ बुक्स आएगी। वैल्यू ऑफ बुक्स कैसे आएगी? दो लाख अट्ठासी हजार अपॉन अट्ठारह परसेंट, ये आपकी वैल्यू ऑफ बुक्स आएगी, ठीक है। इसका पंद्रह परसेंट, ये आपकी पंद्रह percent of the value of books आ जाएगा। तो दो लाख अट्ठासी हजार डिवाइडेड बाय पंद्रह परसेंट, सॉरी अट्ठारह परसेंट था ना, दो अट्ठासी डिवाइडेड बाय अट्ठारह इंटू, मतलब सोलह लाख की बुक्स बिकी है, सोलह लाख की बुक्स बिकी है, इसका पंद्रह परसेंट देखो दो लाख चालीस हजार, ठीक है। तो दो लाख चालीस हजार या दो लाख तीस हजार, ठीक है। क्यों दो लाख तीस हजार? क्योंकि इंडिया में तो दो लाख तीस हजार ही लाया ना, तो दो लाख दो लाख अट्ठासी हजार की रॉयल्टी अर्न की, ठीक है, दो लाख अट्ठासी हजार की रॉयल्टी अर्न की। Royalty computed at fifteen percent of the value of books sold, कितना आया था ये? दो लाख चालीस हजार आया था।
ये दो लाख चालीस हजार आया था, right. Amount brought into India कितना था, दो लाख तीस हजार का पैसा ये इंडिया में लेकर आया, राइट। तो आपको दो तीस का डिडक्शन मिल जाएगा, दो तीस का आपको रिडक्शन मिल जाएगा। लेकिन अगर आप पूरा दो तीस का रिडक्शन यहां पर ले लोगे और इन, इनकम में जो आप इंक्लूड कर रहे हो दो अट्ठासी, उसमें से भी आप चालीस हजार माइनस करके यहां पर आप ले रहे हो टू फोर्टी एट इंक्लूड कर रहे हो, तो आपको नहीं लगता ये चालीस हजार का आप डबल डिडक्शन ले ले रहे हो? एक बार तो इनकम में इंक्लूड करते समय भी आपने चालीस हजार का रिडक्शन ले लिया और फिर यहाँ पर डिडक्शन क्लेम करते समय भी आप चालीस हजार का फिर से डिडक्शन ले ले रहे हो, तो ये तो गलत हो जाएगा। तो दो तीस का रिडक्शन आप लीजिए, लेकिन इसमें से दो तीस में से आप चालीस हजार माइनस करिए। क्यों? क्योंकि चालीस हजार का रिडक्शन आप ऑलरेडी यहां पर ले चुके हैं, तो अभी एक लाख नब्बे हजार रुपए का रिडक्शन आपको एटी क्यू क्यू बी में मिल जाएगा, ठीक है। एक लाख नब्बे हजार रुपए का रिडक्शन आपको एटी क्यू क्यू बी में मिल जाएगा। आइए नेक्स्ट सेक्शन आता है आपका एटी आर आर बी, राइट। तो ये जो दूसरा वाला चल रहा है deductions in respect of certain incomes, वो भी हमारा आखिरी सेक्शन आ गया एटी आर आर बी, कि अगर आपको पेटेंट्स पर कोई रॉयल्टी मिलती है तो उसका भी आपको रिडक्शन मिल जाता है। तो एलिजिबल असेसी क्या है? A resident individual who is registered as a true and first inventor in respect of an invention under the Patents Act 1970, including co-owner of the patent and earning income by way of royalty of a patent, uh, registered on or after 1st April 2003. Quantum of deduction कितना है? Income by way of royalty of a patent registered on or after 1st April 2003, subject to a maximum of 3 lakh rupees. तो actual amount received या 3 lakhs, whichever is lower. No deduction in respect of certain income will be allowed. Such income will be allowed under any other provision of the Income Tax Act 1961. Eligible income क्या है? Exemption shall be restricted to the royalty income, including consideration for transfer of rights in the patent or for providing information for working or use of a patent, use of a patent or rendering of the service, uh, any service in connection with these activities. So अगर आप पेटेंट को यूज करने के लिए भी पैसा मांगते हो या आपने पेटेंट को ट्रांसफर कर दिया तो वो सारी एलिजिबल इनकम आपकी आ जाती है। Exemption shall not be available on, uh, any consideration for sale of product manufactured with the use of the patented processes or patented article for commercial use, right? तो जैसे डोमिनोज वालों के पास पेटेंटेड होगा, उनकी जो भी रेसिपी थी उन्होंने उसका पेटेंट करवाया। अब डोमिनोज की रेसिपी मांग कर, अ, अ, सॉरी, डोमिनोज ने अपनी ही पेटेंटेड प्रोसेस को यूज करके पिज्जा बनाया और पिज्जा बनाकर बेचना शुरू कर दिया। तो क्या पिज्जा के बेचने से जो पैसा आ रहा है वो ये माना जाएगा कि पेटेंट की रॉयल्टी आ रही है? नहीं, वो नहीं माना जाएगा, ठीक है। अच्छा, अगर, अ, डोमिनोज वालों ने से मैंने डोमिनोज वालों से मैंने उनका पेटेंटेड प्रोसेस यूज करने की परमिशन मांगी और मैंने उनसे कहा कि मैं जितना भी सामान बेचूंगा उसका कुछ परसेंट आपको देता रहूंगा एज रॉयल्टी, तो ये पेटेंटेड प्रोसेस यूज करने के लिए मैं रॉयल्टी दे रहा हूं, तो ये डोमिनोज वालों के लिए अलाउेबल एक्सपेंडिचर हो जाएगा, एलिजिबल एक्सपेंडिचर हो जाएगा, एलिजिबल, uh, इनकम हो जाएगी, ठीक है।
Alright, तो exemption shall not be available on any consideration for sale of product manufactured with it with the use of the patented process or patented article for commercial use. Conditions क्या है? In respect of any such income which is earned from sources outside India, the deduction shall be restricted to such sum as is brought into India in convertible foreign exchange within a period of 6 months from the end of the previous year in which such income is earned or extended period as is allowed by competent authority. Same चीज है और ये आपको सर्टिफिकेट देना पड़ेगा प्रिस्क्राइब्ड अथॉरिटी पे, राइट। और इसी के साथ हमारा जो दूसरी कैटेगरी थी deductions in respect of certain incomes, वो भी यहां पर क्लियर हो चुकी है। हमने तीन सेक्शंस पढ़े, eighty double J double A, eighty Q Q B और एटी आर आर बी। आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को लाइक कर दें और हम चलते हैं अपनी तीसरी कैटेगरी पर, deductions in respect of other incomes. तो यहां पर दो ही सेक्शंस हैं, एक एटी टी टी ए और एक एटी टी टी बी। ठीक है, एटी टी टी ए क्या है कि अगर मैंने सेविंग्स अकाउंट में अपना पैसा जमा किया और उससे मुझे कुछ इंटरेस्ट मिल रहा है तो इस इंटरेस्ट का मुझे डिडक्शन मिल जाएगा अंडर सेक्शन एटी टी टी ए। एटी टी टी बी क्या है कि अगर किसी सीनियर सिटीजन ने डिपॉजिट्स किए हैं और इन डिपॉजिट्स के बदले इंटरेस्ट मिल रहा है तो उसका डिडक्शन सीनियर सिटीजन्स को मिल जाएगा एटी टी टी बी में। ठीक है, एटी टी टी ए में सिर्फ स्पेसिफिकली सेविंग्स अकाउंट्स बोला गया है, डिपॉजिट्स नहीं बोला गया है। तो एफडी का इंटरेस्ट अगर मुझे मिलता है तो क्या वो टैक्सेबल होगा? हाँ, वो टैक्सेबल होगा। ठीक है, लेकिन अगर एफडी का इंटरेस्ट मेरे दादाजी को मिलता है तो क्या वो टैक्सेबल होगा? नहीं, वो टैक्सेबल नहीं होगा, क्योंकि सीनियर सिटीजन्स के केस में डिपॉजिट्स लिखा हुआ है, तो डिपॉजिट में आपकी फिक्स्ड डिपॉजिट भी आ जाती है। ठीक, आओ तो सबसे पहले 80TTA, eligible assessee and quantum of deduction. Section 80TTA provides that in case of gross total income of an assessee being an individual or a Hindu undivided family includes any income by way of an interest on deposits in a savings account not being time deposits which are deposits repayable on expiry of fixed periods. ठीक है, तो स्पेसिफिकली मेंशन्ड है टाइम डिपॉजिट्स में नहीं, ठीक है, deposits in savings account, savings account में deposit, not in fixed deposits or something. Deduction up to 10,000 rupees in aggregate shall be allowed while computing the total income of such assessee. तो दस हजार रुपए तक का अगर इंटरेस्ट मेरे को मिलता है सेविंग्स अकाउंट से तो दस हजार रुपए तक के इंटरेस्ट पर कोई पैसा नहीं देना पड़ेगा, टैक्स डिडक्शन मिल जाएगा। Such deduction shall be allowed in case the savings account is maintained with a banking company to which the Banking Regulation Act 1949 applies, or a cooperative society engaged in carrying on the business of banking, a post office. ठीक है, तो बैंकिंग कंपनी, कोऑपरेटिव सोसाइटी या पोस्ट ऑफिस, अगर इन तीनों के पास मेरा खाता है, सेविंग्स अकाउंट है, और इनसे मेरे को दस हजार से कम का इंटरेस्ट मिल रहा है, तो फिर उसका डिडक्शन मैं एटी टी टी ए में ले लूंगा। Deduction under this section would, however, not be available to a senior citizen eligible for reduction under section 80 TTB. Obviously, जो senior citizens हैं वो 80 TTB उनके लिए specific section बना है, तो 80 TTA में उन्हें कोई deduction नहीं मिलेगा। Restriction क्या है? If the aforesaid income is derived from any deposit in a savings account held by or on behalf of a firm, AOP, BOI, no reduction shall be allowed in respect of such income in computing total income of partner of the firm or a member of the AOP or any individual of the BOI. ठीक है, तो ये जो भी इंटरेस्ट वगैरह है, अगर आपको पार्टनरशिप फर्म वगैरह से मिल रहा है तो ये आपके हाथ में एग्जेम्प्ट नहीं होगा, इस पर टैक्स लगेगा। In effect, the deduction under this section shall be allowed only in respect of the income derived in uh, form of the interest on the savings bank deposit other than time deposits made by the individual or HUF directly. ठीक है, तो अगर आ, मेरे नाम का मेरा पर्सनल सेविंग्स अकाउंट है, उस पर मेरा पैसा जमा है और उसमें से मेरे को कुछ भी पैसा मिलता है, इंटरेस्ट मिलता है, तो दस हजार रुपए तक का मेरे को उसको उसका रिडक्शन मिल जाएगा। नेक्स्ट आता है आपका सेक्शन एटी टी टी बी। अब eighty T T B senior citizens के केस में होता है, राइट। तो एलिजिबल असेसी कौन है? A senior citizen, a resident individual who is of the age 60 years or more at any time during the relevant previous year, whose gross total income includes income by way of interest on deposits, both fixed deposits and savings account, with a banking company, a cooperative society and a post office. Quantum of deduction यहां पर इनको पचास हजार रुपए का मिल जाता है, मैक्सिमम डिडक्शन पचास हजार का। ठीक है, इंडिविजुअल्स और एचयूएफ के केस में मैक्सिमम डिडक्शन कितना? मैक्सिमम डिडक्शन टेन थाउजेंड का। सीनियर सिटीजन्स के केस में मैक्सिमम डिडक्शन कितना? थर्टी फाइव, फिफ्टी थाउजेंड का। और वही पार्टनर वगैरह, अगर आप किसी फर्म में पार्टनर हो और पार्टनर ने आपके बिहाफ पर सेविंग्स अकाउंट में पैसा डाल रखा है या फिक्स डिपॉजिट ले रखी है, उससे आपको इंटरेस्ट मिलता है, तो वो आपके हाथ में टैक्सेबल होगा, राइट, खुद करना पड़ेगा। अब देखो next, Mister A, a resident individual aged 61 years, has earned business income computed of one lakh thirty-five thousand rupees. तो ये कंप्यूटेड इनकम है, तो आपको कुछ और इसमें खर्चे वर्चे क्लेम करने की जरूरत नहीं है। पीजीबीपी इनकम आपकी एक पैंतीस की है। लॉटरी इनकम ऑफ एक लाख बीस हजार रुपए ग्रॉस, तो ये लॉटरी इनकम आपकी इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में आ जाएगी। During the previous year 22-23, he also has interest on fixed deposits of 30,000 rupees with bank. तो income from other sources में एक बीस आ गया और ये तीस आ गया। He invested an amount of 115 public provident fund account, 80C में reduction मिल जाएगा। What is the total income of Mr. A for assessment year 23-24, assuming that he does not opt for section 115 BAC, right? तो अभी यहाँ पर इंटरेस्ट ऑन फिक्स्ड डिपॉजिट ये जो तीस हजार मिला है, इसका भी रिडक्शन बहुत आराम से एटी टी टी बी में मिल जाएगा, मिल मिल जाएगा, मिल मिल जाएगा। ठीक है, इसका रिडक्शन आपको एटी टी टी बी में मिल जाएगा।
राइट। अच्छा आइए सर अब आगे देखा जाए। Profits and gains from business profession कितना हुआ? ये हुआ एक लाख पैंतीस हजार रुपए का, ये आया आपका एक लाख पैंतीस हजार रुपए का। लॉटरी से इनकम आपकी एक लाख बीस हजार की आई, लॉटरी से इनकम आपकी एक लाख बीस हजार रुपए की आई, ठीक है। अच्छा आपको याद है ना कि लॉटरी इनकम, ये जो कैजुअल वाली इनकम होती है, इनके अगेंस्ट आप कोई खर्चा नहीं ले सकते हो। आई होप आपको याद होगा, इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में हम लोगों ने बात की थी इसके बारे में, डिसअलाउएबल Deductions. तो ये जो भी कैजुअल इनकम होती है, लॉटरी इनकम वगैरह होती है, इसके अगेंस्ट आप कोई डिडक्शन नहीं क्लेम कर सकते gross total income वाला, ठीक है। Gross total income के अंदर से जो चैप्टर सिक्स ए वाले Deductions होते हैं, जो हम लोग इतने दिनों से पढ़ते हुए आ रहे हैं, उनके Deductions आप लॉटरी इनकम के अगेंस्ट नहीं ले सकते हो, कैजुअल इनकम, ठीक। एनीवे फिक्स डिपॉजिट आपकी तीस हजार की आ गई, तो ये आ गया आपका डेढ़ लाख रुपए का, डेढ़ लाख रुपए का ये आ गया, तो ये आ गया आपका दो पिचासी का, दो पिचासी का आपके पास यहां पर इनकम आ गई है। अब देखिए आप लोग, डेढ़ लाख रुपए इसने पीपीएफ में इन्वेस्ट किया, तो डेढ़ लाख रुपए इसने पीपीएफ में इन्वेस्ट किया, ठीक है। और एटीटीटीबी वाला इसको तीस हजार के ये मिला, तो दिस इज एक लाख अस्सी हजार रुपए। But this will be restricted to only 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 restricted to only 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 कितना, दिस विल बी रेस्ट्रिक्टेड टू पूरे 180 का रिडक्शन आपको नहीं मिलेगा, ठीक है, पूरे 180 का रिडक्शन नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि अगर पूरे 180 का रिडक्शन मिल गया तो दो पिचासी में से आप कैलकुलेट करोगे, समझना इस बात को, टू लाख एटी फाइव थाउजेंड है, इसमें ना तीन इनकम्स है, तीन इनकम्स है, पीजीबीपी इनकम 135, लॉटरी इनकम 120 और ये फिक्स डिपॉजिट वाली 30,000, ठीक है। आप इसको नहीं काउंट कर सकते, एक लाख बीस हजार का आपको कोई डिडक्शन नहीं मिलेगा, मतलब इसके अगेंस्ट ये कैजुअल इनकम जो लॉटरी इनकम है इसके अगेंस्ट आपको कोई डिडक्शन नहीं मिलेगा। अगर आपका टोटल डिडक्शन एक अस्सी है तो that has to be restricted to 135 plus 30, यानी 165 तक का ही आपको रिडक्शन मिल पाएगा। देख रहे हो 180 का टोटल डिडक्शन है, पर आपको रिडक्शन इसके अगेंस्ट मिल जाएगा, मतलब 135 तक का रिडक्शन आप ले सकते हो, आप इसका भी रिडक्शन ले सकते हो, तो 30 का और डिडक्शन ले सकते हो, तो this plus this is what one lakh sixty five thousand rupees, ठीक है। तो 180 का भले ही आपका टोटल एलिजिबल डिडक्शन है, बट क्योंकि ये एलिजिबल डिडक्शन के लिए आपके पास इनकम ही नहीं है, इनकम ही नहीं है, लॉटरी इनकम के अगेंस्ट आप डिडक्शन नहीं ले सकते हो, तो this will be restricted to one lakh sixty five thousand rupees, ठीक है। This will be restricted to one lakh sixty five thousand rupees, तो two eighty five minus one sixty five and this will be one lakh twenty thousand rupees. One lakh twenty thousand rupees जो आपकी लॉटरी इनकम है वही यहां पर आपकी टोटल टैक्सेबल इनकम आ जाती है। आई एम श्योर सबको समझ में आ गया। बोलो स्टेट फॉरएवर, बोलो स्टेट फॉरएवर। ठीक सर, मैं पानी पी लेता हूं और फिर हम एक कॉम्प्रिहेंसिव क्वेश्चन करते हैं, बड़ा मजा आएगा उसमें।
आइए देखिए कितना टाइम हो गया। अरे अभी एक घंटा दस मिनट हुआ है। ऑलराइट, देखो Mister Gurnam aged 42 years has salary income computed of 550 for the previous year ended 31st March 23. Computed salary income है, क्या इसमें से स्टैंडर्ड डिडक्शन माइनस करोगे? नहीं, क्यों? क्योंकि कंप्यूटेड है। He has earned interest of 14,500 rupees on savings account with State Bank of India during the year. ठीक है, तो, अ, सेविंग्स अकाउंट से इंटरेस्ट इनकम आई है, एज 42 इयर्स के 80TTA का रिडक्शन मिलेगा, 10,000 का रिडक्शन मिल जाएगा। Compute the total income of Mr. Gurnam for assessment year 23-24 from the following particulars, assuming that he does not opt for section 115 BAC. Life insurance premium paid to Birla Sun Life Insurance in cash amounting to 25,000 रुपए for insurance of life of dependent parents. ठीक है, तो लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम पे किया, 80C में रिडक्शन मिल जाएगा, लेकिन क्योंकि कैश में पे किया गया है इसलिए रिडक्शन नहीं मिलेगा। Insurance policy was taken on 15th September 2019 and sum assured on life of his dependent parents is 2 lakh rupees. कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि, अ, कैश में पेमेंट किया गया है। ठीक, next, life insurance premium of 25,500 paid for the insurance of life of major son who is not dependent on him. तो कोई फर्क नहीं पड़ता, चाहे डिपेंडेंट हो चाहे नॉट डिपेंडेंट हो, सेल्फ, स्पाउस, चिल्ड्रन इंक्लूडेड होते हैं। The sum assured on life of his son is साढ़े तीन लाख रुपए and life insurance policy was taken on 30th March 2012. 30th March 2012 है, यानी 1st अप्रैल 2012 से पहले लिया हुआ है, तो 20% of the, uh, 20% of the actual capital sum assured का रिडक्शन आपको मिल पाएगा। तो 3,50,000 का 20% कितना आएगा? 70,000 आएगा। और आपने पे कितना किया है? 25,500 पे किया है, तो 70,000 के अंदर ही अंदर है, तो पूरे 25,500 का रिडक्शन आपको 80C में मिल जाएगा। Life insurance premium paid by cheque of बाईस हजार पांच सौ रुपए for insurance of his life, अपनी खुद की लाइफ के लिए लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम पे किया 22,500 का। Insurance policy was taken on 8th, uh, September 2018 and sum assured is 2 lakh rupees. तो क्योंकि 1 अप्रैल 2012 के बाद की पॉलिसी है तो सिर्फ 10% of the actual capital sum assured का ही रिडक्शन मिलेगा, मतलब 20,000 रुपए का रिडक्शन मिलेगा, 22,500 का रिडक्शन नहीं मिलेगा। Premium paid of 26,000 rupees paid by cheque for health insurance of self and his wife, तो 80D में इसका रिडक्शन मिलेगा, लेकिन 26 का नहीं, सिर्फ 25 तक का ही मिलेगा। 1,500 rupees paid in cash for his health checkup and 4,500 paid in check for preventive health checkup for his parents who are senior citizens. ठीक है, तो जो अपने हेल्थ चेकअप के लिए 1500 रुपए पे किया इसका तो कोई खर्चा नहीं मिलेगा, जो अपने हेल्थ चेकअप के लिए किया उसका कोई खर्चा नहीं मिलेगा, लेकिन जो पेरेंट्स के लिए प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप किया उसका खर्चा मिल जाएगा। ठीक है, खुद का और पेरेंट्स का मिलाकर 5,000 रुपए तक का प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप किया जा सकता है। पूरे 5,000 की लिमिट अभी तक बाकी है। पेरेंट्स में 50,000 तक की लिमिट है 80D में, और उसी के अंदर ये 5,000 इंक्लूडेड है, तो 4,500 पेरेंट्स के नाम पर मिल जाएगा क्योंकि ये पेरेंट्स के लिए ही खर्चा किया हुआ है।
ठीक है। और अपने लिए आपने कैश में पे किया हेल्थ चेकअप के लिए, तो हेल्थ चेकअप के लिए नहीं, प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप के लिए मिल जाएगा। Paid interest of 6,500 rupees on loan taken from bank for MBA course pursued by daughter. अच्छा, तो हायर एजुकेशन के लिए, हायर एजुकेशन के लिए जब आप लोन लेते हो उस पर इंटरेस्ट पे करते हो, एटी ई में आपको रिडक्शन मिलता है, तो ये साढ़े छह हजार रुपए का रिडक्शन आपको एटी ई में मिल जाएगा। A sum of 5,000 rupees donated in cash to an institution approved for purpose of section 80G for promoting family planning. तो आपको कोई भी रिडक्शन इसका नहीं मिलेगा। क्यों इसका रिडक्शन नहीं मिलेगा? क्योंकि आपने पूरा का पूरा कैश में पेमेंट किया है। दो हजार रुपए से ऊपर अगर कैश में आप पेमेंट करते हो तो आपको पेमेंट डिसअलाउड हो जाता। ठीक, बस दैट्स इट। चलो आ जाओ, सीक्वेंशियली करना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले सैलरी इनकम कितनी थी? सैलरी इनकम पांच लाख पचास हजार, सैलरी इनकम पांच लाख पचास हजार, ठीक। इंटरेस्ट ऑन सेविंग्स डिपॉजिट कितना? चौदह हजार पांच सौ। इंटरेस्ट ऑन सेविंग्स डिपॉजिट चौदह हजार पांच सौ, तो पांच चौसठ पांच सौ, पांच चौसठ पांच सौ, ठीक है। gross total income आ गई। सबसे पहले, अ, ATC life insurance premium for parents कुछ भी नहीं आएगा। Life insurance premium for son, son के लिए पूरा पच्चीस, अ, पूरा कितना? पच्चीस हजार पांच सौ रुपए, पूरा पच्चीस हजार पांच सौ रुपए अलाउड हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद जो सेल्फ के लिए लिया था वो दो लाख का दस परसेंट यानी बीस हजार ही अलाउड होगा, ठीक है। बीस हजार ये अलाउड हुआ तो टोटल कितना आएगा? Forty five thousand five hundred, forty five thousand five hundred ये आ गया। उसके बाद आपने क्या किया, लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम भी हो गया, हो गया, ये भी हो गया, ये भी हो गया, ठीक। उसके बाद छब्बीस हजार रुपए का, अ, है, क्या किया, हेल्थ इंश्योरेंस, हाँ, तो छब्बीस हजार के पच्चीस हजार का इसमें रिडक्शन मिल जाएगा, पच्चीस हजार, ठीक है। और पेरेंट्स के लिए जो, अ, चार हजार पांच सौ करवाया वो यहां पर मिल जाएगा, ठीक है। तो ये कितना आ गया, twenty nine thousand five hundred आ गया, ये आ गया आपका twenty nine thousand five hundred eighty D का। उसके बाद ये भी डन, फिर, अ, ये, ये भी डन। उसके बाद छह हजार पांच सौ एटी ई, एटी ई छह हजार पांच सौ, छह हजार पांच सौ एटी ई। उसके बाद ये हो गया। फिर सेवेंथ पांच हजार डोनेटेड इन कैश, तो ये आपका नील आ जाएगा, ठीक है, डोनेटेड इन कैश नील आ जाएगा। और उसके बाद ये जो क्योंकि बयालीस साल का है तो एटी टी टी ए में दस हजार रुपए का रिडक्शन मिल जाएगा, एटी टी टी ए में दस हजार रुपए का रिडक्शन मिल जाएगा, ठीक। तो टोटल Deductions कितने हो गए? टोटल Deductions हो गए forty five five hundred plus twenty nine five hundred plus six thousand five hundred plus ten thousand and this is ninety one thousand five hundred.
फिर five sixty four five hundred, five sixty four five hundred minus M R C four seventy three, four lakh seventy three, four lakh seventy three thousand is your answer. I am sure सब समझ में आ गया। बोलो निश्चय फॉरएवर, बोलो निश्चय फॉरएवर। ठीक है, लास्ट अपनी जो कैटेगरी है उस पर हम लोग आ गए हैं अदर Deductions में, और यहां पर सिर्फ एक ही सेक्शन है एंड that is 80U। याद करो जब हम 80D पढ़ रहे थे तो वहां पर, या 80D पढ़ रहे थे या हमने 80C भी पढ़ा था लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम में, तो उसमें एक बात यह भी थी ना कि अगर आपकी पॉलिसी फर्स्ट अप्रैल 2013 के बाद आपने पॉलिसी ली है और किसी डिसेबल्ड पर्सन के लिए ली है जिसकी डिसेबिलिटी 80U में मेंशन्ड है, तो 15% of the actual capital sum assured का भी डिडक्शन आप ले सकते हो, राइट। और वहां पर भी यही था कि डिपेंडेंट डिसेबल्ड में भी तो डिसेबिलिटी कहां पर मेंशन होती है, 80U में मेंशन होती है। और फिर वहां पर 80DD में यह भी बात थी कि अगर को-, किसी ड-, कोई डिसेबल्ड बंदा 80U में अपना डिडक्शन ले रहा है तो उसको 80DD में उसके लिए आपको खर्चा नहीं मिलेगा। ठीक है, अब हम आ जाते हैं 80U पर। तो 80U क्या है? Deduction in case of a person with disability. तो देखो, Section 80U harmonizes the criteria for defining disability as existing under the income tax rules with the criteria prescribed with the Persons of Disability Equal Opportunities Protection of Rights and Full Participation Act 1955, 1995. Eligible assessee कौन है? This section is applicable to a resident individual who at any time during the previous year is certified by the medical authority to be a person with disability. The benefit of deduction under this section is also available to persons suffering from autism, cerebral palsy and multiple disabilities. Quantum of deduction वही है पचहत्तर पस-, पचहत्तर हजार और एक लाख पच्चीस हजार जो आपका 80DD में था। ठीक है, Yeah, so the benefit of this deduction under, se-, uh, under this section is also available to persons sub-, uh, suffering from autism, cerebral palsy and multiple disabilities. ये हो गया। फिर quantum of deduction, a reduction of 75,000, ये भी हो गया था, ये वही वाला था कि, अ, जो आपकी 80DD में लिमिट थी वही यहाँ पर भी है। कंडीशंस क्या है? <clears throat> Assessee claiming a reduction under this section shall furnish a copy of the certificate issued by medical authority in the form and manner as may be prescribed, along with the return of income under section 139 in respect of the assessment year for which deduction is claimed. ठीक है, ये आपको सर्टिफिकेट मेंशन करना होगा। Where the condition of disability requires reassessment, fresh certificate, exactly वही जैसा 80DD वाला था बिल्कुल वैसा ही है। And now let's come to the last question of this chapter जो हमारे पास है, और उसके बाद ये वाला चैप्टर का डिस्कशन हमारा खत्म हो जाएगा। लेट्स सी, आओ देखते हैं। कॉम्प्रिहेंसिव सा question. For the assessment year 23-24, the gross total income of Mr. Chaturvedi, a resident in India, was eight lakh eighteen thousand two hundred forty rupees, which includes long-term capital gains of two lakh forty-five thousand rupees taxable under section 112 and short-term capital gain of 58,000 rupees. Gross total income also includes interest income of 12,000 rupees from savings bank deposits with banks and 40,000 interest on fixed deposits with banks. Mr. Chaturvedi.
Has invested in PPF one lakh twenty, uh, twenty thousand rupees and also paid medical insurance premium of 51,000 rupees. Mr. Chaturvedi also contributed 50,000 rupees to public charitable trust eligible for reduction under section 80G by way of an account payee check. Compute the total income and tax thereon of Mr. Chaturvedi, who is 70 years old as on 31st March 23. Ignore the provisions of section 115 BAC. मैं दो काम करता हूँ, पहले तो मैं पानी पीता हूँ, दूसरा मैं जैकेट पहन लेता हूँ क्योंकि अब जो है ठंड सी लग रही है। ठीक, चलो तो हमें करना क्या है, gross total income आपको दी हुई है eight lakh eighteen thousand two hundred and forty rupees. ठीक है, gross total income आपको दी है eight lakh eighteen thousand two hundred and forty rupees. इसी से हम लोगों को स्टार्ट करते हुए चलना है और यहां पर लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन्स भी आपके दो लाख पैंतालीस हजार रुपए के आ जाते हैं। ठीक है, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन्स के अगेंस्ट आप सिक्स ए के डिडक्शंस को क्लेम नहीं कर सकते हो। किसी भी लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन्स के अगेंस्ट आप चैप्टर सिक्स ए के डिडक्शन को क्लेम नहीं कर सकते हो। तो एक काम करते हैं, हम इनकम कंप्यूट करते समय कुछ ऐसा करते हैं कि gross total income including long term capital gains कितना है, आठ अठारह दो सौ चालीस है ना, आठ अठारह दो सौ चालीस, इसमें से दो पैंतालीस के जो taxable long term capital gain है उनको माइनस कर देते हैं, ठीक है, जिससे बवाली ना रहे। तो आठ अठारह दो सौ चालीस माइनस दो लाख पैंतालीस हजार, ये हो गया five seventy three two forty, five seventy three two forty. ठीक है सर, ये हो गया five seventy three two forty. अब आओ देखो क्या क्या डिडक्शंस हैं। शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन्स अट्ठावन हजार के थे, लेकिन इन शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन्स के अगेंस्ट आप डिडक्शन ले सकते हो। देखो gross total income में से जो भी आपके डिडक्शंस होते हैं चैप्टर सिक्स ए वाले, ये चैप्टर सिक्स ए के डिडक्शंस आप लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन्स से नहीं ले सकते, चाहे वो शेयर्स वाले लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन्स हो चाहे वो नॉन हो, मतलब 112 वाले से भी और 112 ए वाले से भी। शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन्स में सिर्फ ट्रिपल वन ए वाले, अ, शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन्स के अगेंस्ट आप डिडक्शन नहीं ले सकते हो। ठीक है, मतलब शेयर्स वाले शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन्स के अगेंस्ट आप डिडक्शन नहीं ले सकते हो चैप्टर सिक्स ए का, इन वाले के अगेंस्ट आप ले सकते हो। इंटरेस्ट इनकम बारह हजार रुपए की है सेविंग्स बैंक डिपॉजिट से विद बैंक्स, ठीक है, और ये सीनियर सिटीजन है तो एटी टी टी बी का रिडक्शन इनको मिल जाएगा, एटी टी टी बी का रिडक्शन, अ, बाद में देखेंगे। And forty thousand interest on fixed deposits with banks, तो ठीक है बारह हजार प्लस चालीस हजार कितना हो गया, फिफ्टी टू थाउजेंड हो गया, लेकिन, अ, इसको इनको डिडक्शन मिलेगा सिर्फ फिफ्टी थाउजेंड का एटी टी टी बी में। Mister Chaturvedi has invested in PPF एक लाख बीस हजार रुपए, तो ये तो एटी सी हो गया, एटी सी में एक लाख बीस हजार रुपए, एटीसी में एक लाख बीस हजार रुपए, and also paid a medical insurance premium of fifty one thousand rupees. तो सीनियर सिटीजन है तो पचास हजार रुपए का मेडिकल इंश्योरेंस प्रीमियम एट्टी डी में, ठीक। उसके बाद mister Chaturvedi also contributed to पचास हजार टू पब्लिक चैरिटेबल ट्रस्ट, ठीक है। अब ये पब्लिक चैरिटेबल ट्रस्ट कौन से हो जाते हैं? चैरिटी वाले fifty percent subject to qualifying limit, ठीक है, fifty percent deduction subject to qualifying limit, तो ठीक है देखेंगे। मिस्टर चतुर्वेदी, अजय ये जी वाला भी जाने दो, एटी जी वाला, mister Chaturvedi also contributed fifty thousand, हाँ ये तो हो गया, ठीक है। तो अभी डिडक्शन सेक्शन एटी जी बचा हुआ है, इसको अभी फिलहाल जाने देते हैं। टीटीबी वाला डिडक्शन हम लोग ले लेते हैं पचास हजार का, ठीक है, टीटीबी वाला डिडक्शन ले लेते हैं पचास हजार का, और एटी जी वाला जो डिडक्शन है उसको हम लोग अभी फिलहाल के लिए जाने देते हैं, ठीक। आइए sir, adjusted gross total income का दस परसेंट, वही तो आपकी क्वालिफाइंग लिमिट आएगी। और gross total income में से क्या-क्या माइनस किया जाता है, ये कैपिटल गेन्स वगैरह सब कुछ माइनस किया जाता है, ठीक है। Long term capital gains minus करोगे और उसके बाद deductions under sections eighty C to eighty U minus करोगे एक्सेप्ट एटी जी, तो ये आपकी एडजस्टेड gross total income आएगी। तो देखो आपकी टोटल इनकम कितनी है, eight eighteen two forty, eight eighteen two forty, तो gross total income is eight eighteen two forty, eight eighteen two forty. इसमें से आप long term capital gains minus करोगे दो लाख पैंतालीस हजार के, ठीक, और एट्टी जी, अ, ये सारे के सारे deductions, तो एक बीस प्लस पचास प्लस पचास यानी दो सत्तर, ठीक है, दो सत्तर के Deductions आप यहां से माइनस कर दोगे, सॉरी दो बीस के करोगे, दो सत्तर कहां से आ गया, पचास पचास एक, एक प्लस एक बीस, दो बीस, दो बीस के Deductions आपने यहां से ये कर दिया। तो आपने टोटल माइनस कितना किया, आपने फोर सिक्सटी फाइव माइनस किया, फोर सिक्सटी फाइव आपने माइनस किया, तो eight eighteen two forty, eight eighteen two forty minus four lakh sixty five thousand, this is your three fifty three two fifty. ये आपके एडजस्टेड gross total income आई थ्री फिफ्टी थ्री टू फिफ्टी ना, three fifty three two forty, three fifty three two forty, ये आपकी एडजस्टेड gross total income निकल कर आई। इसका दस percent will be thirty five thirty two four, thirty five three twenty four, ठीक। क्वालिफाइंग लिमिट हो गई टेन परसेंट ऑफ दिस, तो which is thirty five three twenty four, right. Donate कितना किया था, डोनेट किया था पचास हजार रुपए, पचास हजार रुपए का डोनेशन किया था, पचास हजार रुपए इधर आ गया, तो विच एवर इज लोअर, तो thirty five thousand three hundred and twenty four, और अब आपको इसका फिफ्टी परसेंट का रिडक्शन मिल जाएगा, ठीक है, इसके फिफ्टी परसेंट का आपको रिडक्शन मिलेगा। वही बोला था ना, fifty percent subject to qualifying limit, तो पहले फिफ्टी परसेंट ले लो और उसके बाद उसको कंपेयर करो क्वालिफाइंग लिमिट से, वो नहीं, पूरे डोनेशन को क्वालिफाइंग लिमिट से कंपेयर करो, जो कम हुआ उसका फिफ्टी परसेंट आपको रिडक्शन मिलेगा। तो thirty five three twenty four, thirty five three twenty four divided by two, ये हो जाएगा seventeen six sixty two, seventeen six sixty two, ठीक।
यहाँ सेवनटीन सिक्स सिक्सटी टू, तो कितने Deductions हो गए? एक लाख बीस हज़ार प्लस पचास हज़ार प्लस पचास हज़ार plus seventeen six sixty two, this is two thirty seven six sixty two, two thirty seven six sixty two, तो ये आएगा five seventy three two forty, five seventy three two forty minus M R C three thirty five five seventy eight, ठीक है, ये आएगा आपका three thirty five five seventy eight. Long term capital total income excluding है three thirty five five seventy eight, यही आया था ना, three thirty five, three thirty five five seventy eight. Long term capital gains दो पैंतालीस के इंक्लूड कर दो, ये आपकी टोटल इनकम आएगी। टोटल इनकम में तो long term capital gain include हो गई ना, तो प्लस दो लाख पैंतालीस हजार रुपए, पाँच अस्सी पाँच सौ अठहत्तर, पाँच अस्सी पाँच सौ अठहत्तर। अब आपको टैक्स लाइबिलिटी भी निकालनी है, राइट। टैक्स लाइबिलिटी में ये जो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन्स है इस पर तो बीस परसेंट का टैक्स लगेगा, राइट। तो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन्स में ये आ गया बीस percent on long term capital gains, बीस परसेंट ऑन दो पैंतालीस, फोर्टी नाइन थाउजेंड, ठीक। अब five eighty minus five seventy eight, तो ये आता है आपका थ्री थर्टी फाइव ये वाला। तो पहले तीन लाख पर कुछ भी नहीं, पहले तीन लाख पर कुछ भी नहीं, और फिर तीन लाख से लेकर तीन पैंतीस पांच सौ अठहत्तर तक कितना, पांच परसेंट का लगेगा। बाकी इनकम पर तो स्लैब रेट्स लगेंगे ना। जो यहाँ पर शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन्स भी दिए हुए हैं वो तो आपके normal short term capital gains हैं, शेयर्स वाले तो है नहीं कि फ्लैट पंद्रह परसेंट लगा दे, तो ये नॉर्मल कैपिटल गेन्स हैं शॉर्ट टर्म वाले, तो फिर उस पर स्लैब रेट से लगेगा। तो हमने क्या किया, पाँच अस्सी पाँच सौ अठहत्तर की हमारी टोटल इनकम थी, कैपिटल गेन्स को अलग से टैक्स किया, बची हुई income three thirty five five seventy eight, इसको हम लोग स्लैब रेट से टैक्स करेंगे, पहले तीन लाख पर नील और उसके बाद thirty five five seventy eight का, थर्टी फाइव फाइव सेवेंटी एट का five percent, thirty five five seventy eight का फाइव परसेंट कितना आता है ये one seven seven eight point nine, तो one seven seven nine, one seven nine, ठीक है, सेवन सेवन नाइन, तो forty nine thousand plus one seven seven nine, ये आता है fifty seven seven nine, fifty thousand seven seven nine. अच्छा, कोई सरचार्ज कोई रिबेट वगैरह कुछ तो है नहीं, रिबेट नहीं है क्योंकि टोटल इनकम पांच लाख से ज्यादा है। तो फिफ्टी सेवन सेवन नाइन पर आप simply health and education cess लगा दो, कितना आता है two zero three one, two zero three one, तो टोटल कितना आ जाएगा fifty seven seven nine plus two zero three one, ये आ गया फिफ्टी टू एट वन जीरो। तो आपकी जो टोटल टैक्स लाइबिलिटी आ गई वो आ गई fifty two thousand eight hundred ten. और इसी के साथ हमारा एक और चैप्टर यहाँ पर खत्म हो जाता है, deductions from gross total income.
ठीक है, और आज तो क्या एग्जैक्ट डेढ़ घंटे में खत्म हुआ। चलो मैं आपको फटाफट से बता देता हूँ Subscription कैसे लेना है। तो आप अनअकैडमी की वेबसाइट पर आओगे, स्टार्ट लर्निंग पर क्लिक करोगे, स्टार्ट लर्निंग पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर ca पर क्लिक करोगे, ca के बाद आप CA Intermediate पर क्लिक करोगे, इंटरमीडिएट पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ये वाला पेज खुल जाएगा। यहाँ आप Subscription प्लान्स पर आइएगा, Subscription प्लान्स पर आने के बाद आपके सामने ये ऑप्शंस आ जाएंगे। यहाँ पर आप गेट प्लस पर क्लिक करिएगा, गेट प्लस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ये वाला पेज खुल जाएगा। यहाँ पर आप मेरा कोड डाल दीजिएगा NISH10, ठीक, और अप्लाई कर दीजिएगा तो आपको मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट मिल जाएगा। ठीक है, तो आपको मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट मिल जाएगा। So thank you so much everyone for watching. Video को लाइक कर दीजिएगा, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा आपको session कैसा लगा। टेक केयर, अपना ध्यान रखिए, bye bye, see you tomorrow exactly at 9 PM। Bye.